Hello friend, welcome to your channel Gyan for exam. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सब जानेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था यानी कि Indian Economy के बारे में जानेंगे और इससे संबंधित सभी प्रमुख तथ्य को जानेंगे। हमारी जो सीरीज चलाई जा रही थी NCERT Saar Sangrah का, Ncert सार संग्रह जो कि mahesh barnwal जी द्वारा लिखी गई पुस्तक है, उसे हम लोग तथ्य वाइज सभी सब्जेक्ट को जान रहे हैं। इससे पहले भी हम लोगों ने हिस्ट्री का तीन सेगमेंट जो थे, जिनमें कि मॉडर्न हिस्ट्री, एंशिएंट हिस्ट्री और मेडिवल हिस्ट्री भी हम लोगों ने कंप्लीट किया था। साथ ही हमारी Indian Geography की वीडियो भी कंप्लीट की गई है और साइंस के तीनों सेगमेंट जिनमें कि आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का किया गया है। वही हम लोगों ने इंडियन पॉलिटी को भी हाल ही में कंप्लीट किया है। जो लोग इन सभी वीडियोज़ को नहीं देखे हैं वह जा कर के ज़रूर देख लेंगे एक बार, और यह सभी वीडियो आपको मिलेंगे एक प्लेलिस्ट NCERT Saar Sangrah में। सभी का एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है, वहां से सभी आप अपने सुविधा अनुसार और अपनी ज़रूरत अनुसार उन सभी वीडियोज़ को भी देख लेंगे। जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट्स ज़रूर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे, वहां पर पीडीएफ का लिंक दिया जाएगा और उसे कैसे डाउनलोड करना है वह भी एक वीडियो अपलोड की गई है, जहां से आपको अगर पीडीएफ डाउनलोड करने में परेशानी हो तो एक बार उस वीडियो को ज़रूर देख लें। साथ ही वहां पर डायरेक्ट पीडीएफ के लिए टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप दिए गए हैं, उसे भी आप लोग ज़रूर ज्वाइन कर लेंगे। चलिए शुरू करेंगे हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था, Indian Economy यानी कि अर्थव्यवस्था से संबंधित सभी प्रमुख तथ्य को हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। अगर बात करें ये जो चैप्टर यानी सब्जेक्ट है इसका कंटेंट की बात करें, जिनमें आपको कुछ इस तरह से चैप्टर वाइज दिए गए हैं। अर्थव्यवस्था एक परिचय, आर्थिक समृद्धि एवं विकास, राष्ट्रीय आय, आर्थिक नियोजन, मुद्रा एवं बैंकिंग प्रणाली, मुद्रास्फीति एवं मौद्रिक नीति, भारतीय वित्तीय बाजार, कर संरचना, बजट एवं राजकोषीय नीति, कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, गरीबी एवं बेरोजगारी, अंतर्राष्ट्रीय संगठन और विविध। कुछ इतने सेगमेंट दिए गए हैं जिसे कि हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। चलिए अगला जो हमारा शुरू है भारतीय अर्थव्यवस्था, चैप्टर नेम Indian Economy, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। इससे पहले कि आप लोग आगे बढ़ें, हम लोग चलिए, पहला पॉइंट है, जब हम किसी देश को उसकी समस्त आर्थिक क्रियाओं के संदर्भ में परिभाषित करते हैं तो उसे उस देश की अर्थव्यवस्था कहते हैं। यानी किसी देश की समस्त आर्थिक क्रिया को संदर्भित किया जाता है तो उसे उस देश की अर्थव्यवस्था यानी कि इकोनॉमी कही जाती है। आगे पॉइंट है, अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? अर्थशास्त्र यानी कि फादर ऑफ इकोनॉमी के रूप में जाने जाते हैं एडम स्मिथ। आगे, अर्थव्यवस्था की छोटी आर्थिक इकाइयों का अध्ययन अर्थशास्त्र की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? अर्थव्यवस्था की जो छोटी आर्थिक इकाई है इसके अध्ययन की जाती है माइक्रो इकोनॉमिक्स में। माइक्रो इकोनॉमिक्स यानी कि व्यष्टि अर्थव्यवस्था में। वही अगर बड़ी अर्थव्यवस्था की बात की जाए तो उसे मैक्रो, मैक्रो इकोनॉमिक्स के रूप में किया जाता है, समष्टि अर्थव्यवस्था के रूप में। आगे बात करें तो समष्टि अर्थव्यवस्था को अर्थशास्त्र की एक शाखा के रूप में आरंभ करने का श्रेय किसे जाता है? मैक्रो इकोनॉमी को अलग शाखा बनाने का योगदान है जॉन मेनार्ड कीन्स को। आगे, भारतीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार की अर्थव्यवस्था मानी जाती है? भारत की जो अर्थव्यवस्था है वह डेवलपिंग इकोनॉमी यानी कि विकासशील अर्थव्यवस्था के रूप में जानी जाती है। आगे, भारतीय अर्थव्यवस्था की मुख्य विशेषताएं क्या है? भारतीय अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषताओं में शामिल है कृषि की प्रधानता, प्रति व्यक्ति न्यूनतम आय तथा बढ़ती बेरोजगारी। आगे पॉइंट है, भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था यानी कि मिक्स्ड इकोनॉमी है, जिसमें कि सार्वजनिक और निजी क्षेत्र मिलजुल कर कार्य करते हैं। इस अर्थव्यवस्था में पूंजीवादी एवं समाजवादी दोनों अर्थव्यवस्थाओं की आवश्यकताएं पाई जाती है। यानी कि जो भारत की अर्थव्यवस्था है वह विकासशील और मिश्रित अर्थव्यवस्था है। इसमें सार्वजनिक यानी कि गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों की सहभागिता होती है और दोनों मिलकर के पूंजीवादी यानी कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट अर्थव्यवस्था के रूप में कार्य करती है। आगे, मिश्रित अर्थव्यवस्था की संकल्पना किस अर्थशास्त्री के विचारों से प्रेरित है? यह है डॉक्टर जॉन मेनार्ड कीन्स की। आगे, बंद अर्थव्यवस्था से क्या आशय है? बंद अर्थव्यवस्था का आशय होता है आयात और निर्यात की गतिविधियां ना होना। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की गतिविधि अगर बंद हो जाती है तो उसे क्लोज्ड इकोनॉमी के रूप में जाना जाता है।
आगे पॉइंट है अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक। अर्थव्यवस्था को जो है मुख्य रूप से तीन भागों में बांटी गई है, प्राथमिक क्षेत्रक, द्वितीय क्षेत्रक और तृतीय क्षेत्रक, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी सेक्टर के रूप में। अगर बात करें प्राइमरी सेक्टर की तो प्राइमरी सेक्टर में आते हैं कृषि एवं कृषि से संबंधित गतिविधियां, जिनमें कि शामिल होता है मत्स्य उत्पादन, खनन उत्खनन, कृषि, वानिकी, यह सभी प्राथमिक क्षेत्र का। वही अगर सेकेंडरी सेक्टर की बात करें उनमें आते हैं औद्योगिक क्षेत्र, यानी कि जितने भी इंडस्ट्रियल एरिया है वह आते हैं सेकेंडरी सेक्टर में, जिनमें कि निर्माण, विनिर्माण, विद्युत, गैस एवं जलापूर्ति, ये सभी है सेकेंडरी सेक्टर का पार्ट। और सबसे नियामक जो है वह है टर्शियरी सेक्टर, जो कि है सेवा क्षेत्र। सेवा क्षेत्र जो है यह भारत की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था की भाग है। इसमें परिवहन एवं संचार, बैंकिंग एवं बीमा, व्यापार एवं भंडारण, सामुदायिक सेवाएं शामिल होती है। फ्रेंड्स, आप लोग ध्यान देंगे, कभी-कभी क्या होती है बुक्स में भी या तो गलत दी गई है या हमारे स्लिप ऑफ टंग के कारण वह गलत बोला जाता है। तो एक बार अगर जिनको वीडियो में समझ में आ जाए कि यहाँ पर गलत है उसे हमें कमेंट करके बता देंगे, वहाँ पर टाइप कर देंगे, मैं उस कमेंट्स को पिन कर दूंगा और आप लोग एक बार डिस्क्रिप्शन यानी कि कमेंट्स बॉक्स को भी एक बार चेक कर लिया करेंगे। चलिए आगे है हमारा वर्ष 2011-19 के मध्य कृषि उद्योग तथा सेवा में से किस क्षेत्र की वृद्धि दर निरंतर बढ़ी है। 2011 से 19 के मध्य में कृषि उद्योग और सेवा में से सेवा क्षेत्र में हमेशा बढ़ोतरी देखी गई है। आगे अर्थव्यवस्था में उच्च स्तरीय निर्णय लेने वाले संस्थाओं को किस क्षेत्र के अंतर्गत शामिल किया जाता है? उच्च स्तरीय निर्णय लेने वाले संस्था पंचम क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। आगे है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया था? प्रथम नोबेल पुरस्कार अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम भारतीय थे उन्नीस सौ उनहत्तर में, जो कि प्रथम दिया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। अगला है अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति कौन थे? भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति थे अमर्त्य सेन। आगे पॉइंट है अर्थशास्त्र का नोबेल प्राप्त करने वाले अभिजीत बनर्जी भारतीय मूल के दूसरे व्यक्ति हैं जिन्हें इस पुरस्कार वर्ष 2019 में उनकी पत्नी एस्टर डुफ्लो तथा अमेरिकी मूल की माइकल क्रेमर के साथ संयुक्त रूप से वैश्विक गरीबी उन्मूलन में प्रयोगात्मक एवं दृष्टिकोण हेतु दिया गया है।
आगे है राष्ट्रीय और प्रति व्यक्ति आय एक निर्धारित स्तर से ऊपर पाई जाती है किसमें? राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय यह विकसित अर्थव्यवस्था में पाई जाती है। आगे है अहस्तक्षेप के सिद्धांत यानी लेजेज फेयर का प्रतिपादन किसमें किया था, किसने किया था? अहस्तक्षेप सिद्धांत का प्रतिपादन एडम स्मिथ यानी फादर ऑफ इकोनॉमी द्वारा की गई थी। आगे गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित है? गांधीवादी गांधीयन इकोनॉमी जो है वह ट्रस्टीशिप के सिद्धांत पर आधारित है। आगे है समाजवादी अर्थव्यवस्था का जनक किसे माना जाता है? सोशलिस्ट इकोनॉमी का जनक माना जाता है कार्ल मार्क्स को। आगे भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत कहा जाता है। यह भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारी उदारीकरण का अग्रदूत या जनक के रूप में माना जाता है डॉक्टर मनमोहन सिंह को, जो कि हमारे प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। आगे यहाँ पर दिए गए हैं विश्व की 10 शीर्ष अर्थव्यवस्थाएं 2019 की। यहाँ पर नॉमिनल जीडीपी पर आधारित यूएस ट्रिलियन डॉलर में यह दी गई है, जिनमें अगर बात करें तो सबसे ऊपरी स्थान पर है अमेरिका। अमेरिका की जो जीडीपी है वह इक्कीस दशमलव चार नौ प्रतिशत है, सॉरी ट्रिलियन है, इक्कीस दशमलव चार नौ ट्रिलियन डॉलर। दूसरा है चीन जो कि चौदह दशमलव एक सात के साथ, जापान तीसरे नंबर पे जो कि पाँच दशमलव दो दो ट्रिलियन डॉलर में, और जर्मनी चौथे नंबर पे तीन दशमलव नौ के साथ, और अपना देश भारत दो दशमलव नौ चार ट्रिलियन डॉलर के साथ पाँचवें नंबर पर। वही छठा यूके जो कि दो दशमलव आठ तीन के साथ छठे नंबर पे, सातवें नंबर पे फ्रांस दो दशमलव सात एक, इटली दो दशमलव जीरो, ब्राज़ील एक दशमलव आठ के साथ नौवें स्थान पे, और दसवें स्थान पर है कोरिया जो कि एक दशमलव छः ट्रिलियन डॉलर के साथ दसवें स्थान पर शामिल है। याद रखना है अपना देश भारत जो है वह दो दशमलव नौ चार ट्रिलियन डॉलर के साथ पाँचवें स्थान पर विश्व में अपनी स्थान को रखता है, विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में। आगे है वे अर्थव्यवस्थाएं जिनका विश्व के अन्य देशों से कोई व्यापारिक संपर्क नहीं होता है वे बंद अर्थव्यवस्था कहलाती है। अब आगे है हमारा दूसरा चैप्टर। दूसरा चैप्टर है इकोनॉमी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, आर्थिक समृद्धि एवं विकास, यह हमारी दूसरी चैप्टर है। अगर बात करें तो पहला पॉइंट है किसी अर्थव्यवस्था में होने वाला मात्रात्मक परिवर्तन आर्थिक समृद्धि कहलाता है।
यानी कि क्वांटिटेटिव चेंज जो होती है उसे ही इकोनॉमिक ग्रोथ कहा जाता है। आगे प्रति व्यक्ति समग्र उत्पादन व प्रति व्यक्ति भौतिक पूंजी में वृद्धि क्या दर्शाती है? यह दर्शाती है आर्थिक समृद्धि को। आगे यदि किसी देश में पूंजी निर्माण यानी कैपिटल फॉर्मेशन हो रहा है तो उसकी अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ेगा? पूंजी निर्माण होने पर उस देश की अर्थव्यवस्था आर्थिक समृद्धि में अनिवार्य रूप से वृद्धि होती है। आगे किसी भी देश के लिए आर्थिक समृद्धि का सबसे उपयुक्त मापदंड किसे माना जाता है? अगर किसी देश की जो है इकोनॉमिकल समृद्धि अगर देखनी है तो उसमें सबसे उपयुक्त मापदंड यह है कि प्रति व्यक्ति वास्तविक आय कितनी है। किसी भी देश की आर्थिक समीक्षा अगर करनी है तो सबसे पहले वहाँ के प्रति व्यक्ति आय जो होती है उससे पता चलता है। आगे है, भारतीय अर्थव्यवस्था ने किस वर्ष में सर्वाधिक समृद्धि दर प्राप्त की है? यह है वर्ष 2006 से 7 के बीच में 9.6% से। भारत की जो अर्थव्यवस्था है आज तक की सबसे ज़्यादा 2006-7 में पाई है। आगे है, भारत में बचत और पूंजी निर्माण की ऊंची दर होते हुए भी समृद्धि दर कम होने का मुख्य कारण क्या है? समृद्धि दर मुख्य कारण है उसका कम होने का पूंजी उत्पाद अनुपात का अधिक होना। हमारे यहाँ पूंजी उत्पाद जो है जिसका रेशियो अधिक है, इस कारण से समृद्धि दर हमेशा कम रहती है। आगे एशियाई विकास बैंक जिसे एडीबी के नाम से जाना जाता है के अनुसार एशियन डेवलपमेंट बैंक वर्ष 2019 में भारत की समृद्धि दर कितनी है? एडीबी के अनुसार वर्ष 2019 में भारत की समृद्धि दर है 6.5%। आगे पॉइंट है, किसी अर्थव्यवस्था में होने वाले मात्रात्मक एवं गुणात्मक परिवर्तनों को आर्थिक विकास कहते हैं। इसमें सामाजिक मूल्य निहित होते हैं। जो हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसमें सामाजिक मूल्य भी निहित होते हैं, शामिल की जाती है। आगे आर्थिक विकास इकोनॉमिक डेवलपमेंट के मुख्य संकेतक क्या हैं? इकोनॉमिक डेवलपमेंट के मुख्य संकेतक के रूप में मानव पूंजी में वृद्धि, असमानता में कमी और अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक परिवर्तन है। आगे आर्थिक उदारीकरण की नीति लागू होने के पश्चात किस वर्ष आर्थिक विकास दर सर्वाधिक रही? आर्थिक उदारीकरण के बाद जो कि उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में आई थी, उसके बाद 2006-7 में 9.6% के साथ सबसे ज़्यादा आर्थिक विकास दर रही। आगे किस पंचवर्षीय योजना में आर्थिक विकास दर सबसे कम रही? आर्थिक विकास दर सबसे ज़्यादा कम रही तृतीय पंचवर्षीय योजना में। तृतीय पंचवर्षीय योजना के समय हमारी भारत चीन के साथ युद्ध, भारत पाक युद्ध, साथ ही एक भीषण अकाल पड़ जाने के कारण तीसरा पंचवर्षीय योजना में हमारा विकास दर सबसे कम रहा था। आगे किस पंचवर्षीय योजना में आर्थिक विकास दर सर्वाधिक रही? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना जिसमें कि विकास दर हमारा सात दशमलव आठ प्रतिशत रहा। बात करें अगर ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की कार्यकाल की तो यह रहा था 2007 से 2012 के बीच। 2007 से 2012 के बीच में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना रही थी, जिसका कि मुख्य उद्देश्य था विकास को सर्वहितकारी बनाना तथा तीव्रतर विकास के साथ आर्थिक संहिति समृद्धि की दुतरफा रणनीति। वही अगर यहाँ पर जो हमने जाना तीसरी पंचवर्षीय योजना जिसमें कि सबसे कम रही थी, तीसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ के बीच में, जिसका मॉडल तैयार किया गया था जे सैंडी सुब्रमण्यम के द्वारा। जे सैंडी सुब्रमण्यम और चक्रवर्ती मॉडल के रूप में तीसरी पंचवर्षीय योजना को लागू की गई थी, जिसमें कि विकास दर जो था लगभग सबसे कम दो दशमलव सात दो यानी कि लगभग तीन के पास थी, जबकि इसका मुख्य उद्देश्य रखा गया था खाद्यान्न उद्योग से। अब आगे देखेंगे, अगला पॉइंट है हमारा सकल घर, घरेलू उत्पाद जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में परिवर्तन की दर क्या कहलाती है? आर्थिक विकास दर। आगे जीवन की भौतिक गुणवत्ता सूचकांक physical quality of life index का प्रतिपादन किया था। भौतिक गुणवत्ता सूचकांक का प्रतिपादन वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में मॉरिस डी मॉरिस द्वारा की गई थी। आगे वर्ष उन्नीस सौ सत्तर में आधारभूत आवश्यक प्रत्यागम यानी कि बेसिक नीड्स अप्रोच दृष्टिकोण का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में विश्व बैंक द्वारा आधारभूत आवश्यक प्रत्यागम प्रतिपादित किया गया था। आगे आर्थिक विकास के मापन हेतु क्रय शक्ति समता विधि का प्रतिपादन किसने किया था? जी आर कैसेल ने। क्रय शक्ति समता विधि का प्रतिपादन की गई थी जी आर कैसेल द्वारा। आगे पॉइंट है, विश्व बैंक के अनुसार क्रय शक्ति समता के आधार पर चीन एवं संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद भारत तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। भारत जो है ऐसे ट्रिलियन के अनुसार पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, पर क्रय शक्ति समता यानी कि purchasing power parity triple P model के अनुसार भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में जानी जाती है।
आगे वर्ष 2018 में पीपीपी यानी कि इसका मतलब है परचेजिंग पावर पैरिटी, जिसके आधार पर विश्व जीडीपी में भारत की भागीदारी कितने प्रतिशत रही? 2018 में रहा सात दशमलव सात चार प्रतिशत। आगे भारतीय मानव विकास प्रतिवेदन प्रत्येक वर्ष प्रति दर्श गांव यानी कि सैंपल विलेज से संबंधित क्या जानकारी प्रदान करता है? भारतीय मानव विकास प्रतिवेदन जो है जिसे कि प्रत्येक वर्ष प्रति दर्श गांव से संबंधित है, आधारिक संरचना, सुख साधन, शिक्षा तथा स्वास्थ्य संबंधी सूचकांक। आगे किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ नब्बे से मानव विकास सूचकांक यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को प्रस्तुत किया जाता है? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यूएनडीपी द्वारा उन्नीस सौ नब्बे से शुरू की गई है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा। अगर बात करें वर्तमान समय में यानी कि 2019 के इंडेक्स के अनुसार भारत की मानव विकास सूचकांक में बात करें तो एक सौ नवासी देशों की सूची में एक सौ नवासी देशों की सूची में भारत का स्थान है एक सौ उनतीस। वर्तमान 2019 डाटा के अनुसार भारत का स्थान एक सौ उनतीस नंबर पे है और सबसे पहले स्थान पर रहा है नॉर्वे। वही भारत जो है 2018 में रहा था कुल 130 स्थान पर। आगे संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया था? संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक जो कि उन्नीस सौ नब्बे में यूएनडीपी द्वारा लागू की जा रही है, इसका शुरुआत किया गया था महबूब उल हक द्वारा और इनका संबंध बांग्लादेश से है। आगे मानव विकास सूचकांक के तीन मुख्य घटक कौन से हैं? जीवन प्रत्याशा, शैक्षणिक स्तर एवं प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद यानी कि प्रति व्यक्ति जीडीपी के अनुसार मानव विकास सूचकांक को जारी की जाती है। आगे जीवन प्रत्याशा सूचकांक की गणना हेतु अधिकतम आयु प्रत्याशा पचासी वर्ष तथा न्यूनतम आयु 20 वर्ष ली जाती है। आगे मानव विकास रिपोर्ट 2019 में किस देश का प्रथम स्थान रहा? मानव विकास सूचकांक 2019 की रिपोर्ट में प्रथम स्थान पर नॉर्वे और अपना देश भारत रहा था एक सौ उनतीसवें स्थान पर। आगे सतत आर्थिक विकास से क्या अभिप्राय है? सतत आर्थिक विकास का मतलब होता है वर्तमान पीढ़ी के विकास के साथ साथ भविष्य का आर्थिक विकास। आगे मानव विकास सूचकांक 2019 में भारत का विश्व में एक सौ उनतीसवां स्थान रहा, वही 2018 में रहा था 130।
अब आगे है हमारा राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करते रहेंगे और प्रेम पूर्वक एक लाइक भी जरूर करेंगे। अब बात करें अगर हम लोग राष्ट्रीय आय की, नेशनल इनकम की, तो नेशनल इनकम का सबसे प्रथम अनुमान जो लगाया गया था वह था अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में दादा भाई नौरोजी द्वारा। दादा भाई नौरोजी द्वारा इसे किया गया था और उनकी पुस्तक जो थी poverty and un British rule in India, उसमें यह प्रकाशित की गई थी। वही स्वतंत्रता के बाद जो है उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीय आय के अनुमान के लिए पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था। बात करें अगर राष्ट्रीय आय की, नेशनल इनकम की, तो यह जारी किया जाता है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ द्वारा। अब यहाँ से समझेंगे पॉइंट वाइज। पहला पॉइंट है, किसी निश्चित अवधि के लिए एक देश की राष्ट्रीय आय एक वित्तीय वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के बराबर होती है। जो राष्ट्रीय आय होती है वह उस देश की अंतिम उत्पादित वस्तु और सेवा के मौद्रिक मूल्य के बराबर होती है। वित्तीय वर्ष की अगर बात करें तो भारत का जो वित्तीय वर्ष है वह एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक रहता है। आगे यहाँ पर दिया गया है राष्ट्रीय आय। राष्ट्रीय आय बराबर होता है घरेलू आय प्लस विदेशों से प्राप्त शुद्ध कारक आय, इसके थ्रू हमारी राष्ट्रीय आय निकाली जाती है। राष्ट्रीय आय की अगर बात करें तो भारत में जो साधन या कारक लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि जिसे एनएनपी बोला जाता है, नेट नेशनल प्रोडक्ट एनएनपी को ही राष्ट्रीय आय कहा जाता है। इसकी गणना के लिए बाजार मूल्य से जो प्राप्त शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद होती है उसे अप्रत्यक्ष कर को घटाया जाता है और सब्सिडी को जोड़ा जाता है, यही राष्ट्रीय आय कहलाती है। आगे राष्ट्रीय आय लेखा प्रणाली का जन्मदाता किसे माना जाता है? नेशनल इनकम अकाउंटिंग सिस्टम का जन्मदाता कहा जाता है साइमन कुजनेट्स को। आगे वर्ष उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष कौन थे? उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीय आय समिति बनाई गई थी पीसी महालनोबिस द्वारा। आगे भारत में प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि की दर मंद होने का मुख्य कारण क्या है? प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि में मंद होने की दर का कारण यह है कि उच्च पूंजी उत्पाद अनुपात व जनसंख्या वृद्धि की ऊंची दर। आगे भारत में अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र बचत सर्वाधिक योगदान करता है? सबसे ज्यादा बचत करती है घरेलू क्षेत्र।
आगे, भारत की घरेलू बचतों में सर्वाधिक हिस्सा किसका है? सर्वाधिक घरेलू बचत में हिस्सा है भौतिक परिसंपत्तियों का। आगे, भारत में वर्तमान में भारत के किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? पर कैपिटा इनकम सबसे कम है, वह है बिहार का। आगे, भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय की गणना का प्रयास दादा भाई नौरोजी द्वारा लिखी दादा भाई नौरोजी द्वारा वर्ष अठारह में किया गया था। यह अठारह नहीं, अठारह सौ अड़सठ में किया गया था। इन्होंने अपनी पुस्तक poverty and un British rule in India में प्रति व्यक्ति आय बीस रुपया बताई थी। इनका जो अनुमान था दादा भाई नौरोजी का, यह अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में लगाया गया था। आगे, वर्तमान में किस राज्य में औसत प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? औसत प्रति व्यक्ति आय में सबसे ज़्यादा गोवा राज्य की और सबसे कम बिहार राज्य का। आगे, भारत में राष्ट्रीय आय समांकों यानी कि नेशनल इनकम स्कोर्स का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रीय आय का आकलन की जाती है सीएसओ द्वारा, यानी कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस द्वारा की जाती है और इसके द्वारा ही भारत सरकार द्वारा मई उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना की गई और इसी के द्वारा राष्ट्रीय आय का अनुमान भी लगाया जाता है। आगे, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सीएसओ तथा राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यालय एनएसएसओ का विलय कर किस नई संस्था को स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? यानी कि सीएसओ और एनएसएसओ को विलय करके नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय बनाई गई है। आगे, हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है? हिंदू ग्रोथ रेट जो है यह संबंधित है नेशनल इनकम से, राष्ट्रीय आय से। अगर बात करें हिंदू वृद्धि दर की, जो कि संबंधित है राष्ट्रीय आय से, और इसके द्वारा ही हिंदू वृद्धि दर का संबंध जो है इसका राष्ट्रीय वृद्धि आय से, और इस शब्द का प्रयोग किया गया था प्रोफेसर राज कृष्ण द्वारा। हिंदू वृद्धि दर का शब्द प्रयोग किया गया प्रोफेसर राज कृष्ण द्वारा उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में, और ये अमेरिकन इकोनॉमिक एसोसिएशन के अपने वक्तव्य के दौरान किए थे। अब आगे, M C A twenty one mission mode project किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा आरंभ किया गया है? मिशन मोड प्रोजेक्ट जो है वह कंपनी मामलों के मंत्रालय द्वारा की गई है। आगे, एक खुली अर्थव्यवस्था में अर्थव्यवस्था की राष्ट्रीय आय से क्या तात्पर्य है? एक खुली अर्थव्यवस्था में राष्ट्रीय आय से संबंधित है C I G plus X minus M. यहाँ पर दी गई है सकल घरेलू उत्पाद बराबर यानी कि उपभोग, सी का मतलब उपभोग, आई का मतलब सकल निवेश इन्वेस्टमेंट, फिर जी का मतलब है गवर्नमेंट व्यय, उसके बाद है एक्स का मतलब है निर्यात और एक्सपोर्ट, और एम का मतलब है आयात। इस प्रकार यहाँ पर दी गई है सकल घरेलू उत्पाद बराबर होती है उपभोग प्लस सकल निवेश प्लस सरकारी व्यय प्लस निर्यात माइनस आयात। आगे, सकल घरेलू उत्पाद के आधार पर विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कौन सी है? जीडीपी के मामले में पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है भारत और सबसे पहली है यूएसए। आगे, मुद्रास्फीति, महा मुद्रा संकुचन एवं अप्रत्यक्ष कर के प्रभाव को शामिल कर संकलित जीडीपी को क्या कहा जाता है? यानी कि मुद्रास्फीति, मुद्रा संकुचन और अप्रत्यक्ष कर के प्रभाव को शामिल करके नॉमिनल जीडीपी कहा जाता है। नॉमिनल जीडीपी के रूप में इसे जाना जाता है। अगर हम बात करें मुद्रास्फीति की, तो मुद्रास्फीति का मतलब होता है मूल स्तरों में होने वाली सतत वृद्धि को मुद्रास्फीति कहा जाता है और मुद्रा संकुचन सतत कमी मुद्रा संकुचन के रूप में जानी जाती है। आगे, भारत में सकल घरेलू उत्पाद का सबसे बड़ा भाग किस आर्थिक क्षेत्र से प्राप्त होता है? सबसे बड़ा भाग जीडीपी का वह है सेवा क्षेत्र यानी कि टर्शियरी सेक्टर से। आगे, वर्तमान में भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए घरेलू बचत की औसत दर कितनी आकलित की गई है? घरेलू बचत की औसत दर है लगभग 30 से 40 प्रतिशत। आगे, सकल राष्ट्रीय उत्पाद क्या है? सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि जीएनपी जो है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट या राष्ट्रीय उत्पाद का मूल्य मापन है। अगर हम थोड़ी बातें कर लें सकल राष्ट्रीय उत्पाद की जीएनपी की, तो यह किसी देश के नागरिकों द्वारा एक वर्ष में एक वर्ष में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के अंतिम मौद्रिक मूल्य में जब उस वर्ष के जो उसकी विदेशी आय होती है उसको जोड़ने पर जो सकल राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त होती है वही हमारा जीएनपी कहलाता है। यानी कि अगर इसे फॉर्मूला के रूप में जाने, जीएनपी बराबर होती है जीडीपी जो देश की कुल जीडीपी होती है प्लस जो हमारा एक्सपोर्ट होती है और उसमें इंपोर्ट यानी कि एम आयात और निर्यात की जो भाग है यह हमारा जीएनपी के रूप में निकलता है। आगे राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन national sample survey organisation NSSO की स्थापना किस वर्ष हुई थी? एनएसएसओ की स्थापना हुई थी 1950 में, जबकि सीएसओ की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास में। आगे राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन की स्थापना किस समिति के अनुशंसा पर स्वीकार की गई थी? एनएससी बना था सी रंगराजन समिति के अनुशंसा पर। आगे जीडीपी आंकड़ों में आधार वर्ष 2004-5 को बदलकर कौन सा नया आधार वर्ष कर दिया गया है? जीडीपी का अब नया आधार वर्ष 2011-12 की गई है। अगर बात करें हम जीडीपी की यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की, तो यह किसी अर्थव्यवस्था द्वारा एक वित्तीय वर्ष में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य उसका जीडीपी कहलाता है। और जो वित्तीय वर्ष है हमारा वह एक अप्रैल से लेकर के एक अप्रैल से 31 मार्च तक हमारा वित्तीय वर्ष फाइनेंशियल ईयर होती है। आगे पॉइंट है, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा यानी सीएसओ राष्ट्रीय आय की गणना के लिए आधार वर्ष 2011-12 से बदलकर वर्ष 2017-18 करने का प्रस्ताव किया है। यानी कि अभी 2017-18 करने का प्रस्ताव सीएसओ द्वारा दी गई है, पर वर्तमान में चालू है वर्ष 2011-12 की। आगे पॉइंट, पीसी महालनोबिस के जन्मदिन पर प्रतिवर्ष 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। अब अगला चैप्टर है हमारा आर्थिक नियोजन यानी कि इकोनॉमिक प्लानिंग। अगर हम बात करें अब इकोनॉमिक प्लानिंग की, आर्थिक नियोजन की, तो आर्थिक नियोजन का अर्थ होता है राज्य के अभिकरणों द्वारा देश की आर्थिक संपदा, देश की जो आर्थिक संपदा और सेवाओं की एक निश्चित अवधि हेतु आवश्यकताओं का पूर्वानुमान लगाया जाता है आर्थिक नियोजन के अंतर्गत। अगर इसका उद्देश्य की बात करें, आर्थिक नियोजन के उद्देश्य की, तो सबसे पहला उद्देश्य हमें मालूम होती है आर्थिक विकास की ऊंची दर प्राप्त करना, साथ ही सामाजिक एवं आर्थिक न्याय, रोजगार के अवसर में वृद्धि, आत्मनिर्भरता, क्षेत्रीय विषमताओं को दूर करना, आर्थिक स्वामित्व और अर्थव्यवस्था का आधुनिकीकरण, यह आर्थिक नियोजन का प्रमुख उद्देश्य होती है। अब आगे पॉइंट वाइज समझेंगे। आर्थिक नियोजन से अभिप्राय एक ऐसी प्रणाली से है जिसमें केंद्रीय संगठन एक निश्चित समयावधि के लिए लक्ष्यों का निर्धारण करता है और इन लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए कार्यक्रम एवं नीतियों का भी निर्धारण किया जाता है। यही हमारी आर्थिक नियोजन होती है।
आगे, भारत में आर्थिक नियोजन की पृष्ठभूमि किसने तैयार की थी? भारत में आर्थिक नियोजन की पृष्ठभूमि तैयार की गई थी उन्नीस सौ चौंतीस में, उन्नीस सौ चौंतीस में M S sir M A Visvesvaraya द्वारा। आगे, वर्ष 1944 में गांधीवादी योजना किसने प्रतिपादित किया था? गांधीवादी योजना का प्रतिपादन की गई थी श्रीमन नारायण अग्रवाल द्वारा। श्रीमन नारायण अग्रवाल द्वारा गांधीवादी योजना को प्रतिपादित किया गया 1944 में। आगे, विकास का भारतीय मॉडल किसके हितों को सुरक्षा प्रदान करता है? विकास का भारतीय मॉडल जो है वह व्यक्ति और राज्य दोनों के हितों की बात करती है। आगे, राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किसके द्वारा किया गया था? राष्ट्रीय योजना समिति का गठन जो है यह किया गया था सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, नेशनल प्लानिंग कमेटी। आगे, राष्ट्रीय विकास समिति का अध्यक्ष कौन होता है? भारत का प्रधानमंत्री। आगे, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन जो है नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को प्रस्तावित एक गैर संवैधानिक निकाय के रूप में है। इसके अध्यक्ष और सचिव वही होते हैं जो योजना आयोग के अध्यक्ष होते हैं, यानी कि भारत का प्रधानमंत्री। भारत का प्रधानमंत्री ही इसका पदेन अध्यक्ष होता है। साथ ही अगर बात करें इसमें सम्मिलित अन्य व्यक्तित्व की, तो केंद्रीय मंत्रिपरिषद के सदस्य, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और संघ शासित प्रदेशों के प्रशासक इसके सदस्य होते हैं। अगला, नियोजित विकास मॉडल को भारत में कब लागू किया गया था? नियोजित विकास मॉडल को लागू किया गया था 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से। आगे, प्रथम पंचवर्षीय योजना किस योजना पर आधारित थी? प्रथम पंचवर्षीय योजना जिसका कार्यकाल रहा था उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के बीच में, और यह मॉडल दी गई थी हेराल्ड डोमर योजना पर, जिसका कि प्राथमिक क्षेत्र था वह थी कृषि, सिंचाई और स्वास्थ्य पर प्राथमिकता। आगे, अखिल भारतीय खादी एवं ग्रामीण बोर्ड की स्थापना किस योजना के दौरान की गई? अखिल भारतीय खादी एवं ग्रामीण बोर्ड की स्थापना की गई उन्नीस सौ इक्यावन सॉरी प्रथम योजना आयोग के समय।
आगे, प्रथम पंचवर्षीय योजना की मुख्य प्राथमिकता क्या थी? कृषि का विकास करना। आगे, देश में समाजवादी समाज की स्थापना का संकल्पना किस पंचवर्षीय योजना से लिया गया? समाजवादी संकल्प ली गई थी द्वितीय पंचवर्षीय योजना में। द्वितीय पंचवर्षीय योजना के समय समाजवादी शब्द ली गई, समाज ली गई और द्वितीय पंचवर्षीय योजना का काल रहा था उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ के बीच में, और यह इसका मॉडल था नेहरू महालनोबिस मॉडल। आगे, भारत में आर्थिक नियोजन की वास्तविक शुरुआत द्वितीय पंचवर्षीय योजना से हुई थी। इस योजना का वास्तुकार किसे माना जाता है? आर्थिक नियोजन की वास्तविक शुरुआत पीसी महालनोबिस के अनुसार। आगे, भारत में अनवरत योजना यानी कि रोलिंग प्लान किस अवधि में प्रभावी था? रोलिंग प्लान जो था यह उन्नीस सौ अठहत्तर से अस्सी के बीच में था। उन्नीस सौ अठहत्तर से अस्सी के बीच में जब पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था उस समय रोलिंग प्लान बनाई गई थी, यानी कि यह कार्यकाल लगभग पांचवी पंचवर्षीय योजना के आसपास की थी। आगे, भारत में सॉरी किस, किस पंचवर्षीय योजना में कृषि में ऋणात्मक विकास प्रदर्शित किया गया था? पंचवर्षीय योजना जिसमें कि ऋणात्मक वृद्धि हुई वह था तृतीय पंचवर्षीय योजना। तृतीय पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल रहा था उन्नीस सौ छियासठ से लेकर के उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच का। उसके बाद यानी कि जो यह मुख्य रूप से जो था यह उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ जो थी इसका प्रमुख कार्यकाल था, और छियासठ से उनहत्तर जो था इसमें प्लान हॉलिडे यानी कि योजना अवकाश लाई गई थी। ऋणात्मक विकास तृतीय पंचवर्षीय योजना में हुई, जिसका मॉडल था जे सैंडी सुब्रमण्यम चक्रवर्ती मॉडल। इसी समय क्या हुई थी कि भारत में उर्वरक और भू संरक्षण ये सभी की उत्पादकता पर जोर दी गई थी। बात अगर करें तो इसका प्रमुख कारण था वृद्धि कम होने की, वह था भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ का, दूसरा था भारत पाकिस्तान युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ का, और तीसरा था उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ के बीच में भीषण सूखा यानी कि अकाल के कारण। इसी पंचवर्षीय योजना में ही बोकारो या स्टील प्लांट की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ चौंसठ में। आगे पॉइंट है, अनवरत योजना का प्रतिपादन गुन्नार मिडल द्वारा अपनी पुस्तक द एशियन ड्रामा में किया गया था। एशियन ड्रामा में किया गया था। इसे भारत में लागू करने का श्रेय जनता पार्टी की सरकार तथा डी टी लकड़वाला को जाता है। आगे भारत में हरित क्रांति की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई? हरित क्रांति की शुरुआत भारत में तृतीय पंचवर्षीय योजना यानी कि उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ के बीच में हुई थी। पंचवर्षीय योजना जो है यह उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ के बीच का काल है। आगे चतुर्थ पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित है? चतुर्थ पंचवर्षीय योजना जो है यह डी आर गाडगिल मॉडल पर आधारित है और इसका कार्यकाल रहा था उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर के बीच में। आगे पॉइंट है आर्थिक नियोजन यानी कि इकोनॉमिक प्लानिंग के युग की प्रारंभ से भारत की सकल राष्ट्रीय आय में कृषि का हिस्सा निरंतर कम होता गया है। आर्थिक नियोजन के बाद से भारत का कृषि क्षेत्र में कमी देखी गई है। आगे किस पंचवर्षीय योजना में विकास केंद्र उपागम यानी डेवलपमेंट सेंटर अप्रोच अपनाया गया? चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में यानी उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच में। आगे भारत में स्वपोषित विकास की संकल्पना सर्वप्रथम किस पंचवर्षीय योजना में अपनाई गई? सेल्फ डेवलपमेंट की संकल्पना अपनाई गई थी चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में। इसका जो मुख्य उद्देश्य था स्थिरता के साथ आर्थिक विकास और आत्मनिर्भरता की अधिकाधिक प्राप्ति, जबकि उन्नीस सौ इकहत्तर के जब भारत पाकिस्तान युद्ध के कारण वित्तीय संकट उत्पन्न हो गया था इस समय। इसी समय यानी चौथे पंचवर्षीय योजना के समय में ही हमारे भारत में चौदह वाणिज्यिक बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। कुछ अन्य बात करें तो उन्नीस सौ चौहत्तर में ही भारत में जो स्माइलिक बुद्धा यानी कि पोखरण किया गया था यह इसी कार्य में किया गया था। आगे है निर्धारित अवधि से एक वर्ष पूर्व ही समाप्त होने वाली पंचवर्षीय योजना कौन थी? निर्धारित अवधि यानी कि उन्नीस सौ चौहत्तर से उनासी के बीच की जो काल थी पांचवी पंचवर्षीय योजना की, उसे एक वर्ष पूर्व ही समाप्त की गई थी। उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर में जब आपातकाल की योजना अवधि अवरुद्ध हुई थी उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर के कारण। इसी पंचवर्षीय योजना यानी कि पांचवी पंचवर्षीय योजना में ही आपातकाल लगाया गया था इंदिरा गांधी द्वारा। आगे है गरीबी हटाओ विषय वस्तु पर आधारित गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों को किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया? गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम को प्रस्तावित किया गया था पांचवी पंचवर्षीय योजना यानी उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उनासी के बीच में। आगे छठी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? छठी पंचवर्षीय योजना जो थी वह आगत निर्गत मॉडल पर थी और इसका कार्यकाल रहा था 1980 से 85 के बीच में। आगे सामाजिक न्याय एवं समानता के साथ समृद्धि पर बल किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? सामाजिक न्याय और समानता यह दी गई थी सातवीं पंचवर्षीय योजना में। बात करें अगर सातवीं पंचवर्षीय योजना की काल की तो वह रहा था उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ नब्बे के बीच में और इसी समय जो थी अर्थव्यवस्था का लक्ष्य पाँच प्रतिशत से अधिक छः दशमलव जीरो दो प्रतिशत हुई थी, यानी कि यहाँ पर लक्ष्य से ज़्यादा वृद्धि हुई थी। आगे बीस सूत्रीय आर्थिक कार्यक्रम का शुभारंभ किस वर्ष किया गया था? बीस सूत्रीय आर्थिक कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में, यानी कि उन्नीस सौ पचहत्तर पांचवी पंचवर्षीय योजना में। आगे पॉइंट है, नीति आयोग ने पंचवर्षीय योजना के स्थान पर पंद्रह वर्षीय दृष्टिपथ यानी कि विजन डॉक्यूमेंट, सात वर्षीय रणनीति एवं तीन वर्षीय कार्य एजेंडा लागू करने का निर्णय लिया है। यानी नीति आयोग जो कि 2015 में गठित हुई योजना आयोग के स्थान पर इसने अपनी प्रतिवेदन में पंद्रह वर्षीय दृष्टिपथ, सात वर्षीय रणनीति और तीन वर्षीय कार्य एजेंडा लागू करने का निर्णय किया है। आगे सातवीं पंचवर्षीय योजना में आईआरडीपी यानी कि इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंतर्गत क्या रणनीति अपनाई गई थी? सातवीं पंचवर्षीय योजना संपूर्ण परिवार के अंगीकरण का और इसका कार्यकाल रहा था उन्नीस सौ पचासी से नब्बे के बीच में। आगे भारतीय संविधान में आर्थिक तथा सामाजिक नियोजन को सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची का विषय बनाया गया है। अब आगे यहाँ पर दी गई है भारत की पंचवर्षीय योजना, सभी पंचवर्षीय योजनाओं को दी गई है, जिनमें कि पहला है प्रथम योजना एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से तीन इकतीस मार्च उन्नीस सौ छप्पन तक। इसका मुख्य उद्देश्य रहा कृषि उत्पादन में वृद्धि और उत्पादन, आय तथा धन का समान वितरण। प्रथम पंचवर्षीय योजना की मॉडल की बात करें तो यह था हैरल्ड डोमर मॉडल। दूसरी पंचवर्षीय योजना जो कि एक अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन से इकतीस मार्च उन्नीस सौ इकसठ के बीच रहा, इसका उद्देश्य था औद्योगिक उत्पादन में वृद्धि और भारी उद्योगों का विकास। इसके मॉडल की बात करें तो यह था नेहरू पीसी महालनोबिस का मॉडल। तीसरा योजना आया एक अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ से इकतीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ। इसका मुख्य उद्देश्य खाद्यान्नों के उत्पादन में आत्मनिर्भरता, रोजगार के अवसरों में वृद्धि करना और असमानता में कमी लाना। इसके मॉडल की बात करें तो जे सैंडी सुब्रमण्यम चक्रवर्ती मॉडल तीसरे पंचवर्षीय योजना की रही।
अब यहाँ पर दी गई है तीन एक वर्षीय योजनाएं जो कि एक अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ से इकतीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ के बीच में तीन एक वर्षीय योजना चलाई गई थी, यानी तीसरे और चौथे पंचवर्षीय योजना के बीच में एक एक वर्ष की तीन गैप हुई थी। अगला है चौथी पंचवर्षीय योजना जो कि एक अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर से इकतीस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर के बीच रही। इसका मुख्य उद्देश्य रहा विकास की प्रक्रिया को तीव्र करना, कीमत स्थिरता और आर्थिक समानता स्थापित करना। इसके मॉडल की बात करें तो इसका मॉडल था अशोक रुद्र एलन मान्य मॉडल। अगला बना पांचवी पंचवर्षीय योजना जो एक अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर से इकतीस मार्च उन्नीस सौ उनासी के बीच रही, जिसका उद्देश्य जीवन स्तर को ऊंचा उठाना, विशेषकर जो कमजोर वर्ग के समाज हैं उन्हें, और गरीबी गरीबी उन्मूलता का आत्मनिर्भरता, गरीबी उन्मूलन का आत्मनिर्भरता पांचवी पंचवर्षीय योजना में। इसके मॉडल की बात करें तो यह था डीपी धर मॉडल। फिर बीच में आया वार्षिक योजना। वार्षिक योजना जो कि एक अप्रैल उन्नीस सौ उनासी से इकतीस मार्च उन्नीस सौ अस्सी के बीच में रही। पांचवा से छठा योजना के बीच में एक साल के लिए बनाया गया था वार्षिक योजना। उसके बाद आई छठी योजना जो एक अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी से इकतीस मार्च उन्नीस सौ पचासी के बीच रही और इसका उद्देश्य निर्धनता का उन्मूलन करना, असमानता में कमी लाना, आर्थिक संरचना का विकास करना। छठी पंचवर्षीय योजना जो है यह आगत निर्गत मॉडल का विस्तार था। आगे बना सातवीं योजना। सातवीं योजना जो कि एक अप्रैल उन्नीस सौ पचासी से इकतीस मार्च उन्नीस सौ नब्बे के बीच रही और इसका उद्देश्य रोजगार के नए अवसरों को सृजित करना, कृषि उत्पादकता में वृद्धि करना था। पुनः बीच में सातवीं से आठवीं के बीच में दो एक वर्षीय योजनाएं चलाई गई जो उन्नीस सौ नब्बे और उन्नीस सौ बानवे के बीच में रही। उसके बाद बना आठवीं योजना। आठवीं योजना अप्रैल उन्नीस सौ बानवे से अप्रैल सॉरी इकतीस मार्च उन्नीस सौ संतानवे के बीच रही। इसका उद्देश्य था शताब्दी के अंत तक मानव शक्ति का पूर्ण उपयोग, प्राथमिक शिक्षा को सर्वव्यापी बनाना, आर्थिक संरचनाओं का सुदृढ़ बनाना। उसके बाद बनी नौवीं योजना। नौवीं योजना में की गई थी उन्नीस सौ संतानवे से 2002, यानी एक अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे से इकतीस मार्च 2002 के बीच में, और इसका मुख्य उद्देश्य था कृषि एवं ग्रामीण विकास, कीमत स्थिरता के साथ समृद्धि, जनसंख्या वृद्धि पर रोक। इसी समय में ही अर्थव्यवस्था उन्नीस सौ नब्बे के वित्तीय संकट से बाहर निकल चुका था नौवीं पंचवर्षीय योजना में।
अगला बना दसवीं योजना। दसवीं योजना जो कि एक अप्रैल 2002 से 31 मार्च 2007 तक रहा, इसका उद्देश्य था उपभोग के स्तर में वृद्धि तथा स्वास्थ्य एवं शिक्षा संबंधी सुविधाओं में सुधार लाकर जीवन की गुणवत्ता को बेहतर बनाना। दूसरा था समावेशी समृद्धि द्वारा असमानताओं को कम करना। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल 2007 से 31 मार्च 2012 के बीच की रही, जिसमें कि उद्देश्य बहुमुखी लक्ष्य, जिसमें न केवल विकास बल्कि निर्धनता कम करना, शिक्षा की गुणवत्ता एवं सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार करना, द्वितीय हरित क्रांति के लिए रणनीति और उच्च कोटि के रोजगार का सृजन करना, साथ ही पर्यावरण का संरक्षण करना, यह बनाई गई थी पंचव ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। अगला बना बारहवीं योजना जो कि 1 अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 के बीच में रही और इसका उद्देश्य था तीव्र सतत एवं आर्थिक समावेशी विकास। सकल घरेलू उत्पाद में 8 प्रतिशत की वृद्धि यानी जीडीपी में 8 प्रतिशत की वृद्धि का अनुमान लगाया गया था। आगे जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर कौन सी पंचवर्षीय योजना आधारित है? जॉन डब्ल्यू मिलर पर जो ये पांचवी है यह है सातवीं पंचवर्षीय योजना। सातवीं पंचवर्षीय योजना जो है यह रहा था उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ नब्बे का बीच में। आगे मानव विकास के सारे विकास प्रयासों का सार तत्व किस पंचवर्षीय योजना को माना जाता है? मानव विकास का सार तत्व माना जाता है आठवीं पंचवर्षीय योजना को। आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे के बीच में रही थी। बीच में सातवीं और आठवीं के बीच में दो एक वर्षीय योजनाएं लाई गई थी। आगे भारत में आर्थिक नियोजन की अवधि के दौरान कितनी बार योजना अवकाश लाया गया है? अब तक कुल तीन बार योजना अवकाश लाई गई है, जिनमें पहला आया था तीसरा से चौथी पंचवर्षीय योजना के बीच में, दूसरा आया था पांचवी से छठी पंचवर्षीय योजना के बीच में, पांचवी से छठी के बीच में दूसरा अवकाश, और तीसरा आया था सातवीं से आठवीं के बीच में। आगे महिला अंश योजना किस पंचवर्षीय योजना से प्रारंभ की गई? महिला अंश योजना नौवीं पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई और नौवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था उन्नीस सौ संतानवे से 2002 के बीच का। आगे सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के आरंभिक वर्षों में हुई थी? सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत दसवीं पंचवर्षीय योजना में की गई, जो कि 2002 से 2007 के बीच का कार्यकाल था।
अगला, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना जो 2007 से 12 के बीच में रही, इसका उद्देश्य था तीव्रतर एवं समावेशी विकास। आगे ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में शिक्षा से संबंधित विषय वस्तु क्या थी? अनिवार्य प्रारंभिक शिक्षा। अगला, बारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो कि 2012 से 17 के बीच में रही, इसी बीच में 2015 में योजना सॉरी नीति आयोग की स्थापना की गई। इसका मुख्य उद्देश्य रहा बारहवीं पंचवर्षीय योजना का तीव्रतर, धारणीय एवं अधिक समावेशी विकास। आगे छठी पंचवर्षीय योजना में वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में नाबार्ड तथा एग्जिम बैंक की स्थापना की गई। छठी पंचवर्षीय योजना जिसका काल था 1980 से 85 के बीच में, इसी बीच नाबार्ड जो कि कृषि से संबंधित है और EXIM bank export import bank की स्थापना की गई थी। इसी समय में ट्राइसिम की भी स्थापना की गई थी और छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण भी किया गया था। छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण छठी पंचवर्षीय योजना में की गई थी। अगला चैप्टर है हमारा मुद्रा एवं बैंकिंग प्रणाली, मनी एंड बैंकिंग सिस्टम। इसको जानेंगे तथ्य वाइज। पहला पॉइंट है, कोई भी वस्तु जो सभी प्रकार के आर्थिक व्यवहार जैसे जिनमें ऋण भी सम्मिलित हो को पूरा करने में तथा भुगतान के माध्यम के रूप में सामान्यतः स्वीकार की जाती है उसे मुद्रा कहा जाता है। मुद्रा जो है भुगतान की एक माध्यम है। जैसे पहले क्या होती थी, वस्तु विनिमय प्रणाली चलती थी। एक समय पर वस्तु विनिमय की प्रणाली थी, यानी कि वस्तु के बदले में वस्तु लेना और देना। पर बाद में इसके जगह पर भुगतान के माध्यम शुरू की गई और विकसित की गई मुद्रा, यानी वस्तु के बदले मुद्रा और मुद्रा के बदले वस्तु, यह प्रक्रिया शुरू की गई। अगर बात करें भारतीय मुद्रा बाजार की, तो जो भारतीय मुद्रा बाजार है उसका संगठित स्वरूप सर्वप्रथम चक्रवर्ती समिति द्वारा उन्नीस सौ पचासी में दी गई थी और आगे चल के पुनः एक बाघुल समिति बनी, बाघुल समिति जो उन्नीस सौ सतासी में इसकी सिफारिश के आधार पर बनाई गई थी। और यह भारतीय मुद्रा बाजार जो है वह एक अल्पकालिक लेन देन का बाजार है जिसमें एक वर्ष से कम अवधि का लेन देन किया जाता है। अब आगे भारत में सर्वप्रथम कागजी मुद्रा पेपर मनी की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? पेपर मनी की शुरुआत की गई थी वर्ष अठारह सौ बासठ में। आगे किस प्रकार की मुद्रा में बाह्य मूल्य यानी कि फेस वैल्यू के साथ आंतरिक मूल्य भी निहित होता है? फेस वैल्यू के साथ साथ इंट्रिंसिक वैल्यू भी निहित होती है, वह है धातु मुद्रा।
आगे, विदेशी मुद्रा जिसमें त्वरित निवास की प्रवृत्ति होती है क्या कहलाती है? त्वरित निवास की प्रवृत्ति कहलाती है गर्म मुद्रा, हॉट मनी। आगे, स्मार्ट मनी या प्लास्टिक मनी, स्मार्ट मनी या प्लास्टिक मनी शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? यह जो हमारे द्वारा वर्तमान में यूज की गई क्रेडिट और डेबिट कार्ड ही स्मार्ट मनी या प्लास्टिक मनी कहलाती है। आगे, बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी का प्रचलन किसने किया था? बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी का प्रचलन सर्वप्रथम सातोशी नाकामोतो ने किया था। आगे, भारतीय रुपया वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन तक 16 आनों में विभाजित था। इसके पश्चात दाशमिक मुद्रा प्रणाली यानी कि डेसिमल करेंसी सिस्टम अपनाई गई और एक रुपये को 100 समान पैसों में बांटा गया, यानी एक रुपये में 100 पैसा, इस प्रकार से इसे बांटा गया। आरबीआई द्वारा जारी नोटों में कुल 17 भाषाओं का संयोग प्रयोग होता है। इन 17 भाषाओं में 15 भाषाएं जो होती है एक जगह पर संगठित होती है, अन्य दो भाषा हिंदी और इंग्लिश उसके कहीं-कहीं साइड में लिखी हुई दिखती है। आगे, वह मुद्रा जिसका वास्तविक एवं अंकित मूल्य बराबर हो उसे क्या कहते हैं? जिसका वास्तविक मूल्य और अंकित मूल्य यानी कि जो वहाँ पर अंकित की रहती है वह दोनों बराबर होने का कारण है प्रमाणिक मुद्रा यानी स्टैंडर्ड मनी के रूप में। आगे, विशेष आहरण अधिकार उदाहरण है। स्पेशल ड्राइंग राइट जो है यह कृत्रिम मुद्रा का उदाहरण है। आगे, किस प्रकार की मुद्रा का दुर्लभ मुद्रा यानी कि हार्ड करेंसी से तात्पर्य है? हार्ड करेंसी का मतलब होता है जिस मुद्रा की विश्व व्यापार में आपूर्ति की अपेक्षा मांग अधिक हो। कोई भी मुद्रा अगर विश्व बाजार में वर्ल्ड मार्केट में आपूर्ति से ज़्यादा अगर उसकी डिमांड हो तो उसे कहा जाता है दुर्लभ मुद्रा यानी हार्ड करेंसी। आगे यहाँ पर दी गई है मुद्रा आपूर्ति की माप यानी मेजरमेंट ऑफ मनी सप्लाई। यहाँ पर अगर समझने की कोशिश करें तो एम वन, एम वन जो होती है वह जनता के पास करेंसी नोट एवं सिक्के प्लस बैंकों की मांग जमा, बैंकों की मांग जमा यानी कि बैंकों के पास जो नगद जमा है प्लस रिजर्व बैंक के पास अन्य जमाएं, यह सभी एम वन कहलाती है। उसके बाद है एम टू। एम टू जो होती है वह एम वन प्लस डाकघरों में मांग जमा ही एम वन कहलाती है मनी वन। तीसरा है एम थ्री। एम थ्री जो होती है वह एम वन प्लस बैंकों के पास सावधि जमाएं अथवा समय जमाएं यह कहलाती है M one, sorry M three. और एम फोर जो होता है वह एम थ्री प्लस डाकघरों में कुल जमा मांग एवं सावधि जमा के रूप में होती है।
अगर बात करें एम वन की तो एम वन जनता को उपलब्ध मुद्रा की मात्रा है, इसे संकीर्ण मुद्रा भी कहा जाता है। एम वन को संकीर्ण मुद्रा कहा जाता है क्योंकि इसकी तरलता सबसे अधिक और निवेश में इसकी भूमिका नहीं के बराबर होती है। वही अगर बात करें एम थ्री की, एम थ्री की बात करें तो एम थ्री को व्यापक मुद्रा या सुलभ मुद्रा कहा जाता है। साख नियंत्रण में यह उपयोगी है क्योंकि इसका संबंध बैंकों की कुल जमा राशियों से है। एम थ्री का संबंध जो होती है यह बैंकों की कुल जमा राशि से होती है। आगे, भारत में मुद्रा गुणक को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? मनी मल्टीप्लायर को आरक्षित मुद्रा के रूप में परिभाषित किया जाता है। आगे, postal order, demand draft, cheque तथा पत्र किसके उदाहरण है? ये सभी जो है postal order, demand draft, cheque, ये सभी ऑप्शनल मनी के रूप में विनियमित की जाती है। आगे, मुद्रा प्रसार से क्या तात्पर्य है? मुद्रा प्रसार यानी कि करेंसी एक्सपेंशन का मतलब होती है अर्थव्यवस्था में ऊंची कीमतों का होना। जिस प्रकार मुद्रा प्रसार यानी कि अगर हम डॉलर की बात करें तो डॉलर जो है या उसकी मुद्रा प्रसार यानी अर्थव्यवस्था में उसकी ऊंची कीमत रखी गई है। आगे, भारत में सिक्कों की ढलाई किन स्थानों पर होती है? भारत में मुख्य रूप से सिक्कों की तीन जगह ढलाई होती है, वह है कोलकाता, हैदराबाद और मुंबई। आगे पॉइंट है, एक रुपये का नोट वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है जिस पर वित्त सचिव का हस्ताक्षर होते हैं। जो एक रुपये के नोट होते हैं उस पर वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है, जबकि अन्य सभी नोट यानी कि एक रुपये से ऊपर के जितने भी नोट होते हैं उस पर आरबीआई गवर्नर के और रिजर्व बैंक के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है और आरबीआई द्वारा जारी की जाती है। आगे, वर्ष 2020 तक एक वैश्विक डिजिटल करेंसी लिब्रा तथा एक डिजिटल वॉलेट कैलिब्रा जारी करने की घोषणा किसने की थी? 2020 में यह लिब्रा और कैलिब्रा जो की थी वह था फेसबुक द्वारा की गई थी। फेसबुक का संस्थापक मार्क जकरबर्ग। आगे, भारत में मुद्रा एवं साख का नियंत्रण किसके द्वारा की जाती है? भारत में मुद्रा और साख का नियंत्रण की जाती है आरबीआई द्वारा, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। अगर बात करें रिजर्व बैंक की तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के अंतर्गत की गई थी। वही आरबीआई की जो राष्ट्रीयकरण है यानी नेशनलाइजेशन वह एक जनवरी एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को की गई थी। आरबीआई के पहले गवर्नर जो थे वह थे सर ऑसबर्न स्मिथ।
अब आगे पॉइंट है, ऐसा संस्थान जो किसी देश के वित्तीय व्यवहार में भागीदार होता है बैंक कहलाता है। बैंकों और इसी तरह के संस्थाओं की व्यावसायिक गतिविधियां बैंकिंग प्रणाली यानी बैंकिंग सिस्टम कहलाती है। यानी कि ऐसा संस्थान जो किसी देश की वित्तीय व्यवहार को यानी फाइनेंशियल जो भागीदार होती है उसे बैंक के रूप में जाना जाता है और उससे संबंधित जो संस्थान व्यावसायिक गतिविधि को बढ़ाता है वही बैंकिंग कहलाती है। आगे, सर्वप्रथम आधुनिक बैंकिंग का विकास किस देश में हुआ? आधुनिक बैंकिंग का विकास जो है 1609 ईस्वी में नीदरलैंड में सर्वप्रथम की गई थी। आगे, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई? भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत वर्ष 1935 में की गई और इसके पहले गवर्नर हुए सर ओसबोर्न स्मिथ, जबकि प्रथम भारतीय गवर्नर एवं देश के स्वतंत्रता के समय गवर्नर सी डी देशमुख थे। आगे, भारत में केंद्रीय बैंक की स्थापना का प्रथम प्रयास किस आयोग ने किया था? केंद्रीय बैंक की स्थापना का प्रयास सर्वप्रथम चैम्बरलिन आयोग वर्ष 1914 में की गई थी। आगे, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 1921 में की गई थी। यही बैंक आगे चल कर के 1955 में सबसे बड़े bank Imperial Bank of India का राष्ट्रीयकरण किया गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, एसबीआई में इसका कन्वर्ट किया गया। आगे, भारत में विदेशी विनिमय संचय का रख रखाव किसके द्वारा किया जाता है? विदेशी विनिमय संचय का रख रखाव किया जाता है आरबीआई द्वारा, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा। आगे, भारतीय रिजर्व बैंक को कितने मूल्य तक के करेंसी नोट छापने का अधिकार है? कुल दस हजार तक। आगे, भारतीय रिजर्व बैंक के प्रथम गवर्नर सर ओसबर्न स्मिथ थे तथा वर्तमान में इसके गवर्नर शक्तिकांत दास हैं, जो कि 25वें नंबर पे हैं। वही अगर स्वतंत्र भारत के पहले आरबीआई गवर्नर की बात करेंगे तो वह थे सी डी देशमुख, जिनका कि कार्यकाल रहा था 1943 से उन्नीस सौ उनचास के बीच। अगर बात करें रिजर्व बैंक के प्रधान कार्यालय की यानी कि मुख्यालय की, तो वह है मुंबई में, और स्थानीय प्रधान कार्यालय में नई दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई शामिल है।
आगे, विश्व के किस बैंक को केंद्रीय बैंकों की मां की संज्ञा दी गई है? मदर ऑफ सेंट्रल बैंक की संज्ञा बैंक ऑफ इंग्लैंड को कही जाती है। आगे, भारत में मुद्रा संबंधी नोटों की निर्गमन प्रणाली किस पर आधारित है? नोटों की जो निर्गमन प्रणाली है वह न्यूनतम आरक्षित प्रणाली पर शामिल है। आगे पॉइंट है, न्यूनतम आरक्षित पद्धति यानी कि मिनिमम रिजर्व सिस्टम के अंतर्गत एक वित्तीय वर्ष में नए नोट निर्गमित करने की प्रक्रिया में भारतीय रिजर्व बैंक 2000 करोड़ रुपए का एक संरक्षित कोष रखेगी, जिसमें 115 करोड़ रुपए का सोना तथा 85 करोड़ की अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा होगी। इसमें जो कही गई है उसमें जो भारतीय रिजर्व बैंक है वह संरक्षित यानी कि रिजर्व रखती है कुल 200 करोड़, जिसमें 115 करोड़ सोने के रूप में और 85 करोड़ इंटरनेशनल करेंसी के रूप में रखती है। आगे, भारतीय रिजर्व बैंक के लेखा वर्ष की अवधि क्या है? रिजर्व बैंक की लेखा अवधि यानी अकाउंटिंग ईयर जो है वह है 1 जुलाई से 30 जून के बीच का। आगे, भारत में ट्रेजरी बिल किसके द्वारा बेचे जाते हैं? ट्रेजरी बिल को बेची जाती है भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा इसे बेचने का कार्य किया जाता है। अगर बात करें ट्रेजरी बिल की, तो ट्रेजरी बिल द्वारा सर, केंद्र सरकार अल्पकालिक ऋण प्राप्त करती है। ट्रेजरी बिल के द्वारा केंद्र सरकार को अल्पकाल के लिए ऋण दी जाती है आरबीआई द्वारा। आगे, भारत में सिक्के जारी करने तथा नियंत्रित करने का कार्य कौन करता है? यह कार्य करता है आरबीआई। आगे, प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण bank first regional rural bank की स्थापना किस वर्ष की गई थी? यह की गई थी वर्ष 1975 में। आगे, भारत का प्रथम निजी बैंक कौन सा है? भारत का प्रथम निजी बैंक जो था वह है इलाहाबाद बैंक। आगे, वाणिज्य पत्र यानी कि कॉमर्शियल पेपर किसके लिए साख का स्रोत है? कॉमर्शियल पेपर जो है वह निगम उद्योग के लिए रखी जाती है। आगे, इंद्रधनुष योजना का संबंध किससे है? इंद्रधनुष योजना का संबंध बैंकों की वित्तीय सुधार से संबंधित है। आगे, वर्ष 2011 में सूक्ष्म वित्तीय संस्थाएं किस समिति की अनुशंसा पर स्थापित की गई थी? सूक्ष्म वित्तीय संस्था की स्थापना 2011 में बाई एच मालेगाम समिति की अध्यक्षता में की गई थी।
आगे, भूमि विकास बैंक किसानों को किस अवधि का ऋण उपलब्ध करवाता है? भूमि विकास बैंक जो है वह दीर्घ अवधि तक ऋण की उपलब्ध करवाती है। आगे, भारत में बैंकों द्वारा प्राथमिक क्षेत्र ऋण ऋणदान से क्या तात्पर्य है? कृषि, लघु एवं छोटे उद्यम तथा दुर्बल वर्गों को ऋण देने से। आगे, वर्ष 2008 में वित्तीय क्षेत्रों में सुधार हेतु जिस समिति का गठन किया गया उसके अध्यक्ष कौन थे? वित्तीय क्षेत्रों में सुधार के लिए रघुराम राजन समिति गठित, रघुराम राजन की अध्यक्षता में समिति गठित की गई थी 2008 में। आगे, वाणिज्यिक बैंक किस सूची के अंतर्गत आती है? वाणिज्यिक बैंक जो होती है कमर्शियल बैंक या संघ सूची के अंतर्गत आती है। ये सूची जो है कुल तीन प्रकार की सूची होती है, समवर्ती सूची, राज्य सूची और संघ सूची, और ये इसका वर्णन संविधान में सातवीं अनुसूची में की गई है। हमने पॉलिटी में आपको सभी बताया है। आगे पॉइंट है, भारतीय रुपया विश्व की पांचवी ऐसी मुद्रा है जिसका अपना प्रतीक है। इसका चिन्ह इस तरह से डी उदय कुमार द्वारा डिजाइन किया गया था। भारतीय मुद्रा का चिन्ह डी उदय कुमार द्वारा डिजाइन किया गया है। आगे, नरसिम्हन समिति का संबंध किससे है? नरसिम्हन समिति का संबंध बैंकिंग संरचना में सुधार से है। आगे, भारत में व्यावसायिक बैंकों का साख सृजन क्रेडिट क्रिएशन का नियंत्रण कौन करता है? साख सृजन का नियंत्रण आरबीआई द्वारा की जाती है। आगे, ग्रामीण परिवारों को सीधे ऋण कौन प्रदान करता है? ग्रामीण परिवार को ऋण देने के लिए क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक और भूमि विकास बैंक देती है। आगे, किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी किससे संबंधित है? उपयोग एवं निवेश साख से। आगे, लघु अवधि ऋण यानी शॉर्ट टर्म लोन की परिपक्वता अवधि कितनी होती है? लघु अवधि ऋण की परिपक्वता कुल अधिकतम पंद्रह माह तक होती है। आगे, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मुंबई में। वही क्षेत्रीय अगर बात करें स्थानीय प्रधान कार्यालय जिनमें शामिल है नई दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और मुंबई। आगे पॉइंट है, भारतीय रिजर्व बैंक के चार मुद्रणालय यानी कि प्रेस है देवास, नासिक, मैसूर और सालबोनी। देवास जो है वह मध्य प्रदेश में, नासिक महाराष्ट्र में, मैसूर कर्नाटक में और सालबोनी पश्चिम बंगाल में इसकी चार प्रेस है।
अगला, भारत का केंद्रीय बैंक या बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? भारतीय रिजर्व बैंक को। आगे, भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई की स्थापना किस वर्ष हुई थी? वर्ष 1955 में। इससे पहले यह इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जानी जाती थी। आगे, सिंपली क्लिक क्रेडिट कार्ड योजना किस बैंक द्वारा शुरू की गई है? भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा। आगे, भारत में प्रथम महिला बैंक की स्थापना कब और कहां की गई? प्रथम महिला बैंक की स्थापना 19 नवंबर 2013 को की गई है। आगे, भारत के किस बैंक ने चीन में सबसे पहले अपनी शाखा स्थापित की है? चीन में शाखा स्थापित करने वाला पहला भारतीय बैंक है भारतीय स्टेट बैंक। आगे, निजी भारतीय बैंकों में से किसने चीन में सर्वप्रथम अपनी शाखा स्थापित की है? निजी बैंक में एक्सिस बैंक। आगे यहाँ दिए गए हैं सार्वजनिक क्षेत्र के 12 बैंक, जो कि सार्वजनिक क्षेत्र में है वह है Bharatiya state bank, bank of India, bank of Baroda, bank of Maharashtra, union bank of India, UCO bank, Punjab national bank, Indian overseas bank, central bank of India, Punjab and Sind bank, Indian bank और केनरा बैंक। ये सभी जो है यह सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक हैं। आगे, विश्व का प्रथम केंद्रीय बैंक स्वेरिज रिक्स बैंक है, जिसकी स्थापना 1668 में स्वीडन में की गई थी। आगे, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन है? कमर्शियल बैंक, वह है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। आगे पॉइंट है, भारत में बैंकिंग व्यवस्था के विस्तार एवं वित्तीय समावेशन को ध्यान में रखकर 29 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तथा 15 अप्रैल 1980 को क्रमशः 14 व 6 बड़े व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। शुरू में जो की गई थी वह 14 व्यावसायिक बैंक थे जो 29 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को, और फिर 6 बैंक जिसे 15 अप्रैल 1980 को की गई। अगर बात करें उन 14 बैंकों की जिसके राष्ट्रीयकरण सर्वप्रथम की गई थी, जिनमें था bank of India, central bank of India, Punjab national bank, bank of Baroda, united bank of India, united commercial bank, Canara bank, syndicate bank, Dena bank, bank of Maharashtra, Allahabad bank, union bank of India, Indian overseas bank और इंडियन बैंक। वही अगर बात करें कुल जो 6 अन्य को किया गया वह 1980 में, उसकी बात करें तो वह था Punjab and Sind bank, Andhra bank, corporation bank, new bank of India, oriental bank of commerce और विजया बैंक।
आगे, किसानों तक आसानी से पहुंच के लिए किस बैंक ने किसान क्लब स्थापित किए हैं? किसान क्लब की स्थापना एसबीआई द्वारा की गई है। आगे, भारत में पहला इस्लामिक बैंक कहाँ स्थापित किया गया? कोचीन, केरल में। आगे, लघु उद्योगों के क्षेत्र में कौन सा बैंक कार्य करता है? लघु उद्योग के क्षेत्र में जो कार्य करने वाला बैंक है वह है सिडबी, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक। आगे, प्रथम बैंक क्रेडिट कार्ड कब और किस देश द्वारा निर्गत किया गया था? प्रथम बैंक क्रेडिट कार्ड यह की गई थी बैंक ऑफ अमेरिका द्वारा उन्नीस सौ उनसठ में। आगे, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई थी? 2 अक्टूबर 1975 को। आगे पॉइंट है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना में केंद्र सरकार, राज्य सरकार तथा प्रायोजित बैंक पूंजी निवेश करती है। केंद्र सरकार की उसमें 50%, राज्य सरकार की 15% और प्रायोजित बैंक की पूंजी होती है कुल 35% तक। आगे, भारत के किन राज्यों में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कार्यरत नहीं है? सिक्किम एवं गोवा में। आगे, भारत के किस व्यावसायिक बैंक कमर्शियल बैंक ने सबसे पहले चलती फिरती एटीएम सेवा की शुरुआत की थी? मोबाइल एटीएम की शुरुआत आईसीआईसीआई बैंक द्वारा की गई थी। आगे, लघु एवं मध्यम उद्योगों को ऋण उपलब्ध कराने हेतु किस समिति का गठन किया गया? लघु एवं मध्यम उद्योग के ऋण के लिए नायक समिति, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में की गई। आगे, भारत में नाबार्ड किन बैंकों को पुनर्वित्त उपलब्ध कराता है? अनुसूचित व्यापारिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक तथा राज्य भूमि विकास बैंक को नाबार्ड अपनी पुनर्वित्त उपलब्ध करवाता है। आगे, नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नाबार्ड का मुख्यालय जो है यह मुंबई में स्थित है। आगे, बैंकों की पूंजी पर्याप्तता कैपिटल एडिक्वेंसी के मापन को लिए किस अंतर्राष्ट्रीय बैंक मानक का प्रयोग किया जाता है? बैंकों की पूंजी पर्याप्तता के लिए जो मापन अंतर्राष्ट्रीय मानक है वह है बेसल मानक। आगे, वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे से छियानवे में स्थापित ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष का लेखा जोखा कौन रखता है? राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक। आगे, स्वाभिमान कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या है? स्वाभिमान कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण निर्धनों के घरों तक बैंकों को पहुंचाना। आगे, किस समिति की अनुशंसा पर भारत में जोखिम परिसंपत्तियों के 9% न्यूनतम पूंजी पर्याप्तता का प्रावधान किया गया है? 9% न्यूनतम पूंजी पर्याप्तता यह नरसिम्हन समिति के द्वारा की गई थी।
आगे, सहकारी साख समितियां कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी का ढांचा कैसा है? त्रिस्तरीय। आगे, गैर निष्पादक परिसंपत्ति नॉन परफॉर्मिंग एसेट से संबंधित विवादों के निस्तारण के उद्देश्य से वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में किस न्यायिक संस्था की स्थापना की गई थी? एनपीए से निपटने के लिए उन्नीस सौ तिरानवे में एक न्यायिक संस्था ऋण वसूली प्राधिकरण डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल डीआरटी की स्थापना की गई उन्नीस सौ तिरानवे में। आगे, कर्ज को लौटाने में समर्थ होने के बावजूद जानबूझकर कर्ज न लौटाने वाले ऋण को किस नाम से जाना जाता है? इरादतन चूक करता यानी विलफुल डिफॉल्टर। आगे, केरल देश का प्रथम राज्य है जबकि तमिलनाडु का मंगलम देश का प्रथम गांव है जहां प्रत्येक परिवार को कम से कम एक बैंक खाता सुनिश्चित कराया गया है। यानी प्रथम राज्य में केरल और तमिलनाडु जहां की मंगलम गांव जहां पर सभी के परिवार में एक एक बैंक अकाउंट निश्चित है। आगे, भारतीय रिजर्व बैंक किन परिसंपत्तियों के बदले में मुद्रा निर्गमन करता है? स्वर्ण, विदेशी प्रतिभूति तथा भारत सरकार की प्रतिभूति के बदले में। आगे, वर्ष उन्नीस सौ बीस में प्रथम भूमि विकास बैंक की स्थापना कहाँ की गई थी? लैंड डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की गई थी झांग, पंजाब में। प्रथम भूमि विकास बैंक की स्थापना उन्नीस सौ बीस ईस्वी में पंजाब में की गई थी। आगे, बैंकों की जमा राशियां बढ़ाने पर मुद्रा आपूर्ति पर क्या प्रभाव पड़ता है? मुद्रा आपूर्ति बढ़ती है। आगे, भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना किस समिति की संस्तुति पर हुई थी? भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना उन्नीस सौ बावन में ए डी गोरावाला समिति द्वारा की गई थी। आगे, स्थापना जो था उन्नीस सौ पचपन में हुई थी, पर अनुशंसा की गई थी उन्नीस सौ बावन की गोरेवाला समिति द्वारा। आगे, केंद्रीय बैंक का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य कौन सा है? देश में पत्र मुद्रा का निर्गमन करना, पेपर करेंसी का निर्गमन करना केंद्रीय बैंक की महत्वपूर्ण कार्य है। आगे, असंगठित क्षेत्र की आश्रितता को कम करने के लिए नाबार्ड द्वारा कौन सा कार्यक्रम चलाया गया है? स्वयं सहायता समूह। आगे, गुजरात में सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन एसोसिएशन यानी कि सेवा और केरल में कुटुंबश्री कुदुम्बश्री जैसे स्वयं सहायता समूह सूक्ष्म वित्त पोषण तथा उद्यम प्रशिक्षण हेतु स्थापित किए गए हैं। आगे, शिवरमन सिंह समिति के अनुशंसा पर वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण डेवलपमेंट बैंक नाबार्ड की स्थापना की गई। नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बिरासी में शिवरामन सिंह कमेटी द्वारा की गई। अगला चैप्टर है हमारा मुद्रास्फीति एवं मौद्रिक नीति, इन्फ्लेशन एंड मॉनेटरी पॉलिसी।
अगला चैप्टर है हमारा मुद्रास्फीति एवं मौद्रिक नीति, इन्फ्लेशन एंड मॉनेटरी पॉलिसी। बात करें, पहला पॉइंट है वह स्थिति जब निश्चित समय अवधि में अधिकांश वस्तुओं एवं सेवाओं के मूल्यों में समान स्तर से अधिक वृद्धि होने लगती है तो उसे मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन कहते हैं। यानी कि कोई भी वस्तु और उसके सेवा जो मूल्य है उसमें अगर वृद्धि होने लगे तो उसे मुद्रास्फीति कहा जाता है। यहाँ अगर इस इसे समझने की प्रयास करें तो अगर वस्तु की मांग बढ़ेगी, डिमांड होगी, तो क्या होगी, आपूर्ति में कमी होगी और इससे क्या होगी कि कीमत बढ़ जाएगी। अगर कोई वस्तु माना जाए सौ रुपये है और उसकी आपूर्ति जो है वह कम की गई, तब उसे बेचने के लिए क्या होगी, कीमत में बढ़ोतरी हो जाएगी। कालाबाजारी के तौर पे अगर इसे समझ सकते हैं कि कालाबाजारी शुरू हो जाएगी, फ्रॉड शुरू होगा, इसे ही हम मुद्रास्फीति कहते हैं। आगे, भारत में मुद्रास्फीति दर की माप किस आधार पर की जाती है? उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, थोक मूल्य सूचकांक तथा श्रमिकों को जीवन निर्वाह सूचकांक के आधार पर। आगे, औद्योगिक कर्मकारों के लिए उपभोक्ता कीमत सूचकांक consumer price index for industrial workers कौन जारी करता है? यह करता है श्रम ब्यूरो। आगे, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? औद्योगिक उत्पादन सूचकांक का आधार वर्ष 2011-12 रखी गई है। आगे, मुद्रास्फीति के कारण अर्थव्यवस्था में क्या परिवर्तन आते हैं? मुद्रास्फीति के कारण वस्तुओं के मूल्य में वृद्धि होती है और उसके कीमत में कमी होती है। आगे, फिलिप वक्र क्या दर्शाता है? फिलिप वक्र जो है, फिलिप कर्व, वह मुद्रास्फीति एवं बेरोजगारी दर के मध्य की संबंध को दर्शाता है। आगे पॉइंट है, अप्रैल 2014 से पहले थोक मूल्य सूचकांक भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा भारतीय मौद्रिक नीतियों का निर्धारण मानक था। उर्जित पटेल समिति की सिफारिशों के पश्चात इसे बदलकर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक कर दिया गया है। यानी कि अप्रैल 2014 तक जो था वह थोक मूल्य सूचकांक ही भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति का निर्धारण था, जबकि उर्जित पटेल समिति के अनुसार अब बदलकर उसे उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर कर दी गई है। आगे, वाणिज्यिक बैंक सरकार को किस माध्यम से उधार देता है? सांविधिक तरलता अनुपात यानी कि S L R, statutory liquidity ratio के माध्यम से वह वाणिज्यिक बैंक को ऋण देती है। आगे, भारत में व्यापारिक बैंकों की देनदारियों में सबसे महत्वपूर्ण अंश किसका है? वह है फिक्स डिपॉजिट का।
आगे यहाँ पर दी गई है प्रमुख समूह, वस्तुओं की संख्या और भारांश। पहला है प्राथमिक वस्तु, जो कि 2004 से 5 और 2011 से 12 के बीच की दी गई है। प्राथमिक भारांश में 2004 से 5 में 102, 2011 से 12 के आधार वर्ष में 117, वही भारांश में 20.12 और 11-12 में बाईस दशमलव छः दो। ईंधन एवं ऊर्जा में 2004-5 में था 19, 11-12 में 16, वही भारांश में 4-5 में चौदह दशमलव नौ एक और ग्यारह बारह में तेरह दशमलव एक पाँच। अगला है विनिर्मित उत्पाद। विनिर्मित उत्पाद जो है यह 555 रही 2004-5 में, जबकि 2011-12 में पाँच सौ चौंसठ हो गई। इसके भारांश की बात करें तो चौंसठ दशमलव नौ सात और चौंसठ दशमलव दो तीन रही ग्यारह बारह में। इस प्रकार जो कुल वस्तुएं थी वह छः सौ छिहत्तर से बढ़ कर के ग्यारह बारह में छः सौ संतानवे हो गई और भारांश कुल हंड्रेड परसेंट। आगे वह स्थिति वह स्थिति जब मुद्रास्फीति एवं मुद्रा संकुचन की अवस्था साथ साथ उपस्थित हो उसे कहते हैं। अगर मुद्रास्फीति और मुद्रा संकुचन एक साथ उपस्थित हो उसे कहा जाता है स्क्यूफ्लेशन। अगर समझने की बात करें तो यहाँ पर मुद्रास्फीति मुद्रास्फीति जो है जिसके कारण ही इसके प्रभाव जो है उत्पादक वर्ग को लाभ के रूप में मिलती है। मुद्रास्फीति के कारण उत्पादक वर्ग को लाभ होती है और मुद्रास्फीति वह स्थिति है जिसमें कीमत स्तर में वृद्धि होती है तथा मुद्रा के मूल्य में गिरावट देखी जाती है, यह कहलाती है मुद्रास्फीति इन्फ्लेशन। वही अगर बात करें मुद्रा संकुचन की यानी डिफ्लेशन की, तो मुद्रास्फीति सॉरी मुद्रा संकुचन या मुद्रा अवस्फीति इसे ही कही जाती है। और यह जो है मुद्रास्फीति की विपरीत प्रणाली है जिसमें मुद्रा का मूल्य बढ़ता है और वस्तु एवं सेवाओं का मूल्य घटता है मुद्रा संकुचन में, और इन दोनों की स्थिति स्क्यूफ्लेशन कहलाती है। आगे मुद्रास्फीति एवं मंदी की एक साथ उपस्थिति क्या दर्शाती है? मुद्रास्फीति और मंदी एक साथ दर्शाती है उसे कहा जाता है स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन या गतिहीन स्फीति। गतिहीन स्फीति को निस्पंद स्थिति भी कहा जाता है। निस्पंद स्थिति में मुद्रास्फीति, महंगाई, बेरोजगारी तथा उत्पादन में जड़ता साथ साथ विद्यमान रहती है। यानी कि जो स्टैगफ्लेशन है वहाँ पर मुद्रास्फीति भी होती है, महंगाई भी होती है, बेरोजगारी और उत्पादन में जड़ता समान होती है। वही जो सैमुअल्सन के शब्द हैं, जो सैमुअल्सन थे उनके अनुसार निस्पंद स्फीति एक नई बीमारी है जिसमें वस्तुओं के मूल्यों तथा मजदूरी की दरों में वृद्धि होती है।
आगे, ऋण की सीमाओं में परिवर्तन करना साख नियंत्रण की किस रीति के प्रयोग द्वारा संभव है? जो ऋण की सीमा है उसमें परिवर्तन, यह कहलाती है गुणात्मक साख नियंत्रण। आगे, अपस्फीति डिफ्लेशन के कारण बाजार पर क्या प्रभाव पड़ता है? डिफ्लेशन के कारण वस्तुओं एवं सेवाओं के सामान्य कीमत पर सतत गिरावट होती है। आगे पॉइंट है, भारत सरकार द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष में एक बार मुद्रास्फीति लक्ष्य निर्धारित करने का प्रावधान किया गया है। इस लक्ष्य के तहत 5 अगस्त 2016 से 31 मार्च 2031 तक की अवधि के लिए, सॉरी 2021 तक की अवधि के लिए 4% उपभोक्ता मूल्य सूचकांक निर्धारित किया गया है, जिसमें प्लस माइनस दो प्रतिशत का अर्थात अधिकतम 6% और न्यूनतम 2% का उतार चढ़ाव हो सकता है। यह रखी गई है भारत सरकार द्वारा। आगे, स्थायी मुद्रास्फीति कोर इन्फ्लेशन की गणना में शामिल नहीं किया जाता। कोर इन्फ्लेशन में खाद्य पदार्थ तथा ईंधन घटक को शामिल नहीं किया जाता है। आगे, मौद्रिक नीतियों की समीक्षा कितने अंतराल पर की जाती है? मौद्रिक नीति की समीक्षा की जाती है प्रत्येक दो माह के उपरांत। आगे, नकद आरक्षित अनुपात, cash ratio, cash reserve ratio और खुला बाजार कार्रवाई साधन है किसकी? मौद्रिक नीति की। अगर हम यहाँ पर बात करें सीआरआर की नगद आरक्षित अनुपात की, तो यह होती है किसी वाणिज्यिक बैंक में कुल जमा राशि का वह भाग जिसे रिजर्व बैंक के पास अनिवार्य रूप से जमा की जाती है, इसे ही सीआरआर के रूप में कहा जाता है। और इसकी दर जितनी ऊंची होती है, बैंकों की साख श्रृंखला क्षमता उतनी ही कम होती है। आगे, मौद्रिक नीति यानी मॉनेटरी पॉलिसी का निर्माण भारत में किसके द्वारा की जाती है? यह आरबीआई द्वारा की जाती है। आगे, रेपो दर का नियमन कौन करता है? रेपो दर का नियमन जो होती है वह आरबीआई द्वारा की जाती है। बात करें अगर रेपो दर की, तो अल्पकालिक आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु जिस ब्याज दर पर कमर्शियल बैंक रिजर्व बैंक से नकदी ऋण प्राप्त करता है, यानी जो कमर्शियल बैंक होती है वह रिजर्व बैंक से जब ऋण प्राप्त करती है उसे रेपो रेट कहते हैं। वही अगर रिवर्स रेपो रेट की बात करें तो रिवर्स रेपो रेट में कमर्शियल बैंक से रिजर्व बैंक ऋण लेती है, इसे अल्पकालिक अवधि के लिए। आगे, भारतीय रिजर्व बैंक के पास विभिन्न व्यावसायिक बैंकों की कुल जमा एवं आरक्षित राशि का निर्धारित भाग क्या कहलाता है? यानी जो रिजर्व बैंक है उसके व्यावसायिक बैंक की कुल जमा और आरक्षित राशि का निर्धारण सीआरआर यानी नगद आरक्षित अनुपात कहलाती है।
आगे, जब भारतीय रिजर्व बैंक नगद आरक्षित अनुपात में वृद्धि की घोषणा करता है तो इसका क्या तात्पर्य है? इसके अनुसार यह है कि वाणिज्य बैंकों के पास उधार देने के लिए मुद्रा की कमी होगी। आगे, हेलीकॉप्टर मुद्रा की अवधारणा का प्रतिपादन सर्वप्रथम अमेरिकी अर्थशास्त्री मिल्टन फ्रीडमैन ने किया था। मिल्टन फ्रीडमैन ने हेलीकॉप्टर मुद्रा की अवधारणा प्रतिपादित किया। आगे है, राज्य भविष्य निधि स्टेट प्रोविडेंट फंड के अंतर्गत सरकार जो प्राप्त मुद्रा किस कोष में जमा करती है? या सार्वजनिक लेखा निधि में जमा की जाती है प्रोविडेंट फंड को। आगे, भारत में मुद्रास्फीति मापन की सबसे लोकप्रिय माप क्या है? और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। आगे पॉइंट, यदि किसी अर्थव्यवस्था में वस्तुओं एवं सेवाओं की मांग की अपेक्षा आपूर्ति अधिक हो जाए तो इनकी कीमतों में गिरावट आती है, जिसे मुद्रा संकुचन कहा जाता है। यानी डिफ्लेशन जो होती है वह मुद्रा एवं सेवा की मांग में की आपूर्ति अधिक हो जाती है, मांग की अपेक्षा आपूर्ति अधिक हो जाती है, इस कारण इसे मुद्रा संकुचन कहते हैं। आगे, ऑपरेशन ट्विस्ट किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? रिजर्व बैंक के द्वारा। आगे, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक किसानों एवं ग्राहकों को जिस आधार पर ऋण देता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहा जाता है आधार दर। आधार दर यानी कि बेस प्रणाली जो है यह अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक किसान और ग्राहक को ऋण देता है। यह जो है आरबीआई ने पीएलआर आधारित उधार देय प्रणाली के स्थान पर जुलाई 2010 से आधार दर प्रणाली लागू किया है। आगे, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की गणना किस आधार पर की जाती है? सीपीआई की गणना की जाती है वस्तु एवं सेवाओं दोनों की कीमतों के आधार पर। आगे, भारत में कर्मचारियों के महंगाई भत्ते के निर्धारण का आधार क्या है? उपभोक्ता कीमत सूचकांक सीपीआई। आगे, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक किसके द्वारा संकलित किया जाता है? सीएसओ द्वारा। आगे, किस समिति के अनुशंसा पर थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष 2004 से पाँच, दो हज़ार चार पाँच से बदलकर दो हज़ार ग्यारह बारह किया गया था? यानी जो डब्ल्यूपीआई है यानी होलसेल प्राइस इंडेक्स, जिसका आधार वर्ष दो हज़ार चार पाँच से हटाकर ग्यारह बारह की गई सौमित्र चौधरी समिति द्वारा। आगे, वस्तुओं की थोक कीमत सूचकांक श्रेणी को संशोधित करने हेतु कार्यकारी समूह का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? थोक कीमत सूचकांक के लिए अध्यक्ष बनाया गया था अभिजीत सेन को। आगे, विदेशी वाणिज्यिक उधारी को कौन विनियमित करता है? एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग नियमित करता है भारतीय रिजर्व बैंक।
आगे, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बैंक दर कम करने का परिणाम क्या होता है? बैंक दर को कम करने का परिणाम है कि बाजार की तरलता बढ़ जाती है। लिक्विडिटी बढ़ने के कारण बैंक दर को कम की जाती है। आगे पॉइंट है, भारतीय रिजर्व बैंक में आधार वर्ष आधारित ऋण प्रणाली को समाप्त कर वर्ष 2016 में सीमांत निधि लागत पर आधारित ऋण दर को लागू किया गया है। यानी कि आधार दर जो था बेस रेट, जिसे कि 2010 में पीएलआर के रूप में लाई गई थी, उसे अब 2016 में समाप्त करके एमसीएलआर यानी सीमांत निधि लागत पर आधारित ऋण दर लागू किया गया। आगे, भारतीय रिजर्व बैंक के पास विभिन्न व्यावसायिक बैंकों की कुल जमा एवं आरक्षित जमा का निर्धारित भाग कहलाता है। यह कहलाती है नगद आरक्षित अनुपात सीआरआर। आगे, वह दर जिस पर बैंक रिजर्व बैंक को उधार देते हैं क्या कहलाते हैं? जो बैंक होती है वह आरबीआई को अगर ऋण दे उसे कहा जाता है रिवर्स रेपो दर। वही अगर आरबीआई बैंक को ऋण दे तो उसे कहा जाता है रेपो दर। आगे, बैंकों को अपने रोकड़ शेष और कुल परिसंपत्तियों के मध्य एक निश्चित अनुपात रखना पड़ता है, उसे क्या कहते हैं? बैंकों को जो होती है अपनी रोकड़ शेष और कुल संपत्ति के बीच एक अनुपात रखा जाता है, उसे कहा जाता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो एसएलआर, सांविधिक तरलता अनुपात। आगे, वित्त क्षेत्र सुधार पर नरसिम्हन समिति ने क्या सुझाव दिया था? सांविधिक तरलता अनुपात यानी एसएलआर तथा नगद आरक्षित अनुपात सीआरआर कम करने का। नरसिम्हन समिति जो कि बैंकिंग सुधार से संबंधित है, इसने एसएलआर और सीआरआर को कम करने की सुझाव दी थी। आगे, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा सीआरआर से में वृद्धि से क्या प्रभाव पड़ता है? सीआरआर की वृद्धि से उसकी तरलता में, लिक्विडिटी में कमी आती है। आगे, मौद्रिक नीति समिति का अध्यक्ष कौन होता है? मॉनेटरी जो पॉलिसी होती है उसके रिजर्व बैंक गवर्नर जो होते हैं रिजर्व बैंक का वह अध्यक्ष होते हैं। आगे, मौद्रिक नीति समिति यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के छह सदस्यों में से तीन सदस्य आरबीआई के प्रतिनिधि होते हैं तथा अन्य तीन सदस्यों की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। आगे, वे ऋण जिसके ब्याज की दर परिवर्तनशील होती है उन्हें क्या कहते हैं? उसे फ्लोटिंग दर ऋण कहा जाता है। अब यहाँ पर दी गई है मुद्रास्फीति एवं मुद्रा संकुचन के प्रभाव, effects of inflation and deflation.
यहाँ पर अगर देखें उत्पादक, तो उत्पादक में मुद्रास्फीति क्या होती है? मुद्रास्फीति में लाभ होती है और मुद्रा संकुचन में हानि होती है। वही अगर उपभोक्ता की बात करें तो उपभोक्ता को मुद्रास्फीति में यानी इन्फ्लेशन में हानि और डिफ्लेशन में लाभ होती है। ऋणी की बात करें तो ऋणी को मुद्रास्फीति में लाभ और मुद्रा संकुचन में हानि होती है। ऋणदाता यानी कि जो ऋण देता है उसको मुद्रास्फीति में हानि होती है और मुद्रा संकुचन यानी डिफ्लेशन में लाभ होता है। अगर निर्यात की बात करें तो निर्यात की कमी होती है मुद्रास्फीति में और संकुचन में वृद्धि होती है। आयात की बात करें तो आयात मुद्रास्फीति में बढ़ती है और मुद्रा संकुचन में कम जाती है। सार्वजनिक बचत की बात करें तो इन्फ्लेशन में कमती है और डिफ्लेशन में बढ़ती है। सार्वजनिक व्यय की बात करें यानी खर्च की, तो इन्फ्लेशन में बढ़ती है, डिफ्लेशन में कमती है। वही स्थिर आय समूह की बात करें, इन्फ्लेशन में कमेगी, डिफ्लेशन में बढ़ेगी यानी कि लाभ होगा। परिवर्तनशील आय समूह की बात करें, इन्फ्लेशन में लाभ, डिफ्लेशन में हानि। व्यापारी वर्ग की बात करें तो उसमें लाभ इन्फ्लेशन के समय और डिफ्लेशन के समय हानि। पेंशन भोगी वर्ग की बात करें तो इन्फ्लेशन में हानि होती है और डिफ्ले, डिफ्लेशन में लाभ होती है। आगे सीआरआर तथा एसएलआर को सम्मिलित रूप से आरक्षी अनुपात रिजर्व रेशियो अथवा आरबीआई का नीतिगत अनुपात पॉलिसी रेशियो कहा जाता है। जब सीआरआर और एसएलआर को मिला दी जाती है तो उसे कहा जाता है रिजर्व रेशियो। अब आगे अगला चैप्टर हमारा भारतीय वित्तीय बाजार, इंडियन फाइनेंशियल मार्केट। अब हम लोग बात करेंगे इंडियन फाइनेंशियल मार्केट के बारे में। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट्स जरूर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है ऐसी संस्थागत व्यवस्था जिसमें क्रेता एवं विक्रेता नियमित रूप से वित्त का विनिमय करते हैं, वित्तीय बाजार कहलाती है, यानी एक्सचेंज ऑफ फाइनेंस, उसे फाइनेंशियल मार्केट कहा जाता है। इसके अंतर्गत मुद्रा बाजार, पूंजी बाजार, वायदा बाजार तथा विदेशी विनिमय बाजार इत्यादि आते हैं। आगे मुद्रा बाजार से लिए जाने वाले ऋणों की परिपक्वता अवधि कितनी होती है? यह होती है अल्पकाल के लिए एक वर्ष से कम अवधि के लिए होती है। आगे विश्व में कॉल मनी मार्केट का सबसे बड़ा केंद्र किस बाजार को माना जाता है? कॉल मनी के रूप में लंदन मनी मार्केट को। आगे औद्योगिक प्रतिभूतियों के अंतर्गत किसे शामिल किया जाता है? औद्योगिक प्रतिभूति में शेयर और डिबेंचर होते हैं। आगे सर्वप्रथम किस एक्सचेंज ने विदेशी मुद्रा का वायदा कारोबार शुरू किया था? वह था राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज वर्ष 2008।
आगे, पूंजी बाजार से प्राप्त ऋण कितनी अवधि के होते हैं? पूंजी बाजार से प्राप्त ऋण दीर्घकालिक एक वर्ष से अधिक के लिए होती है। वे प्रतिभूतियां जिनकी परिपक्वता अवधि तीन सौ पैंसठ दिन से अधिक होती है क्या कहलाती है? बॉन्ड कहलाती है। आगे, प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव के माध्यम से विश्व में सर्वाधिक पूंजी जुटाने वाली कंपनी कौन सी है? प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव थे सऊदी अरामको। आगे, बुलिश और बियरिश बियरिश अवधारणा किससे संबंधित है? बुलिश और बियरिश संबंधित है शेयर बाजार से। आगे, एम्स्टर्डम स्टॉक एक्सचेंज विश्व का प्रथम स्टॉक एक्सचेंज था जिसकी स्थापना वर्ष 1602 ईस्वी में हॉलैंड वर्तमान नीदरलैंड में की गई थी। आगे, सुपर बाजार से क्या तात्पर्य है? सुपर मार्केट यानी कि खुदरा विक्रय संगठन। आगे, मानव पूंजी में बढ़ता हुआ विनियोग क्या अग्रसारित करता है? यानी कि ह्यूमन कैपिटल जो है अगर वो बढ़े तो इसका मतलब है कि कुशलता से विकास हो रही है। आगे, गिल्ट एज बाजार किससे संबंधित है? गिल्ट एज बाजार जो है यह सरकारी प्रतिभूतियों से संबंधित है। आगे, भारत का औद्योगिक वित्त निगम किस रूप में कार्य करता है? औद्योगिक वित्त निगम जो होती है वह डेवलपमेंट बैंक यानी विकास बैंक के रूप में कार्य करती है। आगे, बाजार अर्थव्यवस्था का प्रबल समर्थन किसने किया था? यानी मार्केट इकोनॉमी के समर्थन थे एडम स्मिथ जो कि फादर ऑफ इकोनॉमी है और रिकार्डो जे गलब्रेथ ने। आगे, बाजार एक आर्थिक प्रकृति है, यह किस ओर रुझान उत्पन्न करती है? बाजार जो है एक आर्थिक प्रकृति है और यह कंज्यूमरिज्म की ओर यानी कि उपभोक्तावाद की ओर रुझान उत्पन्न करता है। आगे, कोई बाजार क्रेता बाजार कब कहलाता है? जब मांग से पूर्ति अधिक हो उसे बायर मार्केट कहा जाता है। आगे, किसी अर्थव्यवस्था में यदि बाजार की दर को घटाया जाता है तो इसका क्या प्रभाव होगा? अगर किसी अर्थव्यवस्था में बाजार की दर को घटा दिया जाए तो अर्थव्यवस्था में निवेश व्यय को बढ़ाएगा। निवेश जो है यानी यह निवेश जो होती है इन्वेस्टमेंट, वह व्यय को बढ़ा देती है, खर्च को। आगे, कंपनी के डिबेंचर धारक किससे कहा जाता है? डिबेंचर कहा जाता है लेनदार को। आगे, भारत के विनिवेश आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? विनिवेश आयोग अध्यक्ष थे जी बी रामकृष्णन। आगे, ऐसे लोग जो द्वितीयक बाजार की अपेक्षा प्राथमिक बाजार में निवेश करना पसंद करते हैं उसे स्टैग कहलाते हैं।
आगे भारतीय अर्थव्यवस्था में के संदर्भ में खुला बाजार प्रचलन से क्या आशय है? इसका मतलब यह होती है कि आरबीआई द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों के क्रय और विक्रय से। आगे मुद्रा बाजार का नियमन यानी कि रेगुलेशन एवं कंट्रोल किसके द्वारा की जाती है? यह की जाती है भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा। आगे भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में रंगराजन समिति की नियुक्ति किस लिए की गई थी? रंगराजन समिति की नियुक्ति उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी पूंजी विनिवेश के लिए। आगे एस एंड पी 500 किससे संबंधित है? यह संबंधित है बड़ी कंपनी के स्टॉक सूचक से। आगे भारत के राष्ट्रीय शेयर बाजार का मुख्यालय कहाँ स्थित है? एनएसई का मुख्यालय है मुंबई में। आगे भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी SEBI stock exchange bank of India का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। आगे national stock exchange of India के प्रवर्तक भारतीय स्टेट बैंक, एलआईसी और जीआईसी जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन तथा आईडीबीआई है। आगे बीएसई ग्रीनेक्स में कितनी कंपनियां सम्मिलित है? बीएसई में शामिल है कुल 25 कंपनियां। आगे के के वेणुगोपाल समिति का गठन सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत केंद्रीय निर्गम मूल्य निर्धारण हेतु किया गया है। आगे है शेयर बाजार में चलने वाले बृहद कारोबार को कौन सी संस्था नियंत्रित और विनियमित करता है? शेयर बाजार को नियंत्रित करने का कार्य सेबी द्वारा की जाती है। आगे भारतीय जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी की स्थापना संसद द्वारा पारित बीमा विधेयक उन्नीस सौ छप्पन के तहत एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को की गई थी। एलआईसी का मुख्यालय मुंबई में स्थित है। आगे भारत के प्रमुख शेयर बाजारों में सर्वाधिक कारोबार कौन सा बाजार करता है? राष्ट्रीय शेयर बाजार एनएसई। आगे इनसाइडर ट्रेडिंग का संबंध किससे है? इनसाइडर ट्रेडिंग का संबंध शेयर बाजार से है, शेयर मार्केट से। आगे एक्चुअरीज शब्द किससे संबंधित है? एक्चुअरी शब्द का प्रयोग किया जाता है बीमा क्षेत्र में। आगे विश्वसनीय प्रतिभूतियों से क्या तात्पर्य है? ऐसे शेयर जिन पर लगातार ऊंची दर का लाभ हो उसे विश्वसनीय प्रतिभूति कही जाती है। आगे दलाल स्ट्रीट कहाँ स्थित है? दलाल स्ट्रीट जो है यह मुंबई में स्थित है। आगे भारत में ट्रेजरी बिल तीन परिपक्वता अवधियों के लिए अर्थात इक्यानवे दिन या एक सौ बिरासी दिन या तीन सौ चौंसठ दिन के लिए जारी की जाती है।
आगे, अंतर्राष्ट्रीय नकदी की समस्या किससे संबंधित है? यह संबंधित है डॉलर और अन्य दुर्लभ यानी हार्ड करेंसी की अनुपलब्धता से। आगे, भारत सरकार द्वारा बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण यानी कि IRDA insurance regulatory and development authority की स्थापना कब की गई थी? इरडा की स्थापना अप्रैल 2000 में। आगे, किसान क्रेडिट कार्ड योजना कब प्रारंभ की गई? इसकी शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में। आगे, आर एन मल्होत्रा समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? आर एन आर एन मल्होत्रा समिति का संबंध बीमा क्षेत्र से। आगे, साख निर्धारण के संबंध में भारत की सबसे पुरानी क्रेडिट रेटिंग संस्था कौन सी है? साख निर्धारण में सबसे पुरानी है क्रिसिल, जो कि उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में बनी थी। आगे, क्रिसिल एक विशेष वैश्विक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है जो अर्थव्यवस्था के साथ कंपनी की साख की स्थिति का मूल्यांकन करता है। आगे, भारत में कौन सी संख्या सहयोग निधियों का नियमन करती है? संख्या नहीं, संस्था। कौन सी संस्था सहयोग निधियों का नियमन करती है? वह है सेबी। आगे, सेबी अधिनियम एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? यह हुई थी उन्नीस सौ बानवे में। आगे यहाँ पर दिए गए हैं क्रेडिट रेटिंग एजेंसी, उसकी स्थापना और मुख्यालय। पहला क्रेडिट स्टैंडर्ड जो है यह है Standard and Poor's S and P. इसकी स्थापना 1860 में हुई और इसे पुनर्संगठित की गई 1941 में। एस एंड पी का मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में है। दूसरा है credit rating agency Moody's. Moody's की स्थापना 1909 में अमेरिका न्यूयॉर्क में की गई थी। तीसरा है फिच। फिच जो है एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है। इसकी स्थापना 1914 में हुई थी और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क और लंदन में है। आगे, कौन सी एकमात्र विदेशी कंपनी जो भारत में भारतीय डिपॉजिटरी रसीद के रूप में सूचीबद्ध है? Standard chartered bank. आगे, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का संवेदी सूचकांक क्या कहलाता है? यह कहलाती है सेंसेक्स। आगे है, लंदन मनी मार्केट द्वारा लिबोर को कब तक समाप्त करने की घोषणा की गई है? लिबोर को जो कि London inter bank offer rate होती है, इसे 2021 में समाप्त करने के लिए कहा गया है। आगे, आईएसओ 9001 2000 प्रमाण पत्र कर प्राप्त करने वाला भारत का पहला एवं विश्व का दूसरा स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? यह जो है आईएसओ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड एक होती है, उसे प्राप्त करने वाला भारत का पहला बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और विश्व का दूसरा है।
आगे, सरकार ने बीमा व्यवसाय के नियमन के लिए किसका गठन किया है? ईडा का, बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण का। आगे आईआरडीएआई का गठन किस समिति की सिफारिशों के आधार पर की गई थी? आईआरडीएआई की स्थापना मल्होत्रा समिति की सिफारिश पर की गई। आगे, भारतीय पूंजी बाजार घोटालों की पुनरावृत्ति को रोकने के लिए भारत सरकार ने किसे नियामक शक्तियां सौंपी है? भारतीय पूंजी बाजार घोटालों को रोकने के लिए सेबी को यह नियामक शक्ति दी गई है, रेगुलेटरी पावर। आगे, निक्की किससे संबंधित है? निक्की का संबंध जो है यह टोक्यो जापान के स्टॉक एक्सचेंज में अंश मूल्य सूचकांक से। आगे यहाँ पर दी गई है विश्व के प्रमुख संवेदी सूचकांक। पहला है अमेरिका, अमेरिका का संवेदी सूचकांक है नॉस्डॉक। ब्राजील, ब्राजील का है बोवेस्पा, ऑस्ट्रेलिया का ऑल ऑर्डिनरीज, दक्षिण कोरिया का कोस्पी, चीन का है शंघाई कंपोजिट, सिंगापुर की है स्ट्रेट्स टाइम, फ्रांस की है सीएसी, जर्मनी की है डीएएक्स, इटली की है मिबतेल यानी M I B T E L, Japan की है निक्की, हांगकांग की है हांगसेंग और ब्रिटेन की है एफ टी ए सी। यह सभी जो है विभिन्न देशों की संवेदी सूचकांक है। आगे, पूंजी बाजार तथा उद्योग जगत में प्रतिष्ठित एवं बड़ी कंपनियों को ब्लू चिप कंपनी कहा जाता है। जो पूंजी बाजार और उद्योग जगत है उसमें बड़ी कंपनी को ब्लू चिप कंपनी के रूप में जानी जाती है। आगे, आगे के जो चैप्टर हैं यह हम लोग अगले वीडियो में जानेंगे। पार्ट टू जो हमारी आएगी उसमें इकोनॉमिक्स हमारी कंप्लीट हो जाएगी। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मैं यहीं पर इसे समाप्त करता हूं। आगे के एक और पार्ट आएंगे जिससे पूरी इकोनॉमिक्स को कंप्लीट किया जाएगा। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा होगा। जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट जरूर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे और ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे। इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद।